नमस्कार, आज हम लोग स्ट्रोक के बारे में डिस्कस करेंगे। स्ट्रोक जिसे समझने के लिए हम एनाटॉमी से शुरू करते हैं। एनाटॉमी में जो पूरा का पूरा NEUROANATOMY का सेक्शन है उसे हम यहां पर समझ पाएंगे। इसी तरीके से जो क्रेनियल नर्व के एग्जामिनेशन का पार्ट है उसे भी हमें यहीं पर समझने का मौका मिलता है। आखिर क्रेनियल नर्व का एग्जामिनेशन हम क्यों करना चाहते हैं, पेरिफेरल नर्व्स के एग्जामिनेशन जो हम करना चाहते हैं उसका मकसद क्या होता है, वो सारी चीजें यहां पर जस्टिफाई होती हैं। जब कभी भी हम बात करते हैं असेंडिंग पाथवे की, डिसेंडिंग पाथवे की, या फिर क्रेनियल नर्व्स के एग्जामिनेशन की, या फिर जो हम ब्रेन स्टेम में डिफरेंट ट्रैक्स के बारे में स्टडी करते हैं, उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन एक्चुअल में स्ट्रोक को लोकलाइज करने को लेकर के होता है। एज ए डॉक्टर हमें यहां पर देखना होता है कि पेशेंट का एक एक सेकंड बहुत वैल्यूएबल होता है, इसके कितने तरीके होते हैं और कब हमें थ्रोम्बोलिसिस करना है नहीं करना है, वो सारी चीजें भी हम यहीं पर डिस्कस करेंगे। आखिर यहां पर हर एक सेकंड इतना वैल्यूएबल क्यों है, इस बारे में अगर हम सोचते हैं तो हमें पता है जो हमारे न्यूरॉन्स होते हैं वो रीजनरेट नहीं कर सकते। अगर एक बार उनकी डेथ हो गई तो दोबारा वो रिवाइव नहीं हो सकते, उनका कोई रिप्लेसमेंट नहीं होता है। इसलिए हर एक सेकंड हमारे लिए वैल्यूएबल होता है। सवाल यह है कि डॉक्टर्स को तो पता है, ठीक है, हमें तो इसकी जानकारी है, लेकिन पेशेंट को कैसे हम अवेयर करेंगे कि वो कभी भी कुछ ऐसे सिम्टम्स अगर उनके घर के आसपास के लोगों में अगर दिख रहा है तो तुरंत वो डॉक्टर्स तक पहुंचे, क्योंकि अगर उन्होंने जो गोल्डन टाइम था अगर उसको क्रॉस कर लिया तो फिर पेशेंट की कंडीशंस को बेहतर कर पाना हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए कोड होता है, यहां पर हम इसको लिख करके देखेंगे और स्ट्रोक की समस्याओं में एक जनरल अवेयरनेस की बात भी समझने की कोशिश करेंगे। यहां पर हम देखें तो एक कोड हम बना सकते हैं बी फास्ट। क्या है? बी फास्ट। ये कुछ ऐसे सिम्टम्स हैं जो कहीं ना कहीं स्ट्रोक की ओर इशारा करते हैं। अगर एक बार समय गुजर गया तो फिर हमें पेशेंट को बचा पाना मुश्किल होता है। मींस स्ट्रोक की जो समस्या है उसके जो कॉम्प्लिकेशंस हैं फिर वो हो करके ही रहेंगे। इसीलिए जरूरी हम पेशेंट को इंश्योर कर सकें कि अगर उनके फैमिली में कोई भी पर्सन है, अगर उनके फैमिली में कुछ ऐसे सिम्टम्स जिसमें पर्सन बता रहे हैं कि उनको बैलेंसिंग में प्रॉब्लम हो रही है, उनके घर में कोई पर्सन है जो बता रहे हैं कि बैलेंसिंग में उनको दिक्कत हो रही है, इसका मतलब है क्या? इसका मतलब है कि एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी का कोई कोई लोकेशन वहां पर ऑक्लूड हो रहा है, वहां पर कहीं ना कहीं स्ट्रोक डेवलप हो रहा है। जो एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी से सप्लाइड जोन है वहां कहीं ना कहीं ये दिक्कत हो रहा है, इसलिए ये दिक्कत हो रही है। लेकिन पेशेंट को तो नहीं पता एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी क्या होती है, लेकिन उसके द्वारा लोकलाइज्ड एक हिस्से में कहीं ना कहीं स्ट्रोक की वजह से न्यूरॉन्स प्रभावित हो रहे हैं। इसलिए पर्सन ने अगर अपने घर में वो कह रहे हैं कि मुझे खड़ा होने में दिक्कत हो रही है, मुझे बैलेंस बनाने में दिक्कत हो रही है, इस तरीके की अगर समस्या है तो बैलेंस एक बनाने में मुश्किल अगर हो रही है तो ये एक लक्षण हो सकता है जो स्ट्रोक की समस्या की ओर इशारा कर रहा हो। तो ये क्यों होता है बैलेंस बनाने में दिक्कत? तो इसमें देखेंगे लोअर लिम्स में वीकनेस हो जाती है, इस वजह से होता है। ये लोअर लिम्स में वीकनेस क्यों होती है उस चीज को अगर हम समझने की कोशिश करें तो ये एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी हमारे ब्रेन के कुछ रिप्रेजेंटेटिव एरियाज हैं जो एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी से प्रभावित होते हैं, उनके मामलों में अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो फिर बैलेंसिंग में दिक्कत होती है, लोअर लिम्स में दिक्कत हो सकती है। इसी तरीके से आईज में कुछ अगर समस्या लेकर के पेशेंट बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मुझे देखने में दिक्कत हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी विजन थोड़ी कमजोर हो रही है, या फिर फील्ड ऑफ विजन प्रभावित हो रहा है। ऐसा भी वो कह सकते हैं कि मुझे कुछ हिस्से दिखाई नहीं दे रहे हैं, या फिर वो ये कह सकते हैं मेरी रोशनी कमजोर हो रही है। ऐसी भी समस्या अगर लेकर के पेशेंट अपने फैमिली वालों से कह रहे हैं तो आईज में अगर कोई इस तरीके का सिम्टम लेकर के पेशेंट अपनी बात कह रहे हैं तो उस दौरान भी हमें अलार्मिंग साइन है, स्ट्रोक की समस्या हो सकती है, क्योंकि यहां पर ऑफ्थैल्मिक आर्टरी का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है और इस वजह से पेशेंट की आईज में वीकनेस हो रही है, इस तरीके का हम अनुमान लगा सकते हैं। इस दौरान पेशेंट हो सकता है कि अपने फील्ड ऑफ विजन में कोई चेंजेस या फिर ब्लाइंडनेस की बात वो कह सकते हैं। इसी तरीके से पेशेंट सुबह उठे और वो ब्रश करने जा रहे हैं और उन्होंने अपने फैमिली मेंबर्स को बताया कि मेरे, मुझे लग रहा है कि मेरा चेहरा टेढ़ा हो रहा है। इस तरीके की बात वो अगर अपने फैमिली मेंबर से कह रहे हैं कि मुझे चेहरे में कुछ एसिमेट्री नजर आ रही है, तो फेशियल एसिमेट्री की प्रॉब्लम भी कहीं ना कहीं हमें एक वार्निंग दे रही होती है। तुरंत हमें अलर्ट होने की जरूरत होती है। जो कॉमन हमारे पॉपुलेशन में लोग हैं वो अपने फैमिली मेंबर को तुरंत डॉक्टर से जल्दी से जल्दी उस सेंटर तक ले जाने का प्रयास करें जहां पर इस तरीके के प्रॉब्लम्स को टैकल किया जा सके। तो फेशियल एसिमेट्री अगर हो रही है तो कहीं ना कहीं एज ए डॉक्टर हम समझ सकते हैं मिड जो मिडिल सेरेब्रल आर्टरी है वो प्रभावित हो रही है, इस तरीके की समस्या यहां पर इसी वजह से डेवलप हुआ है। इसके अलावा अगर पेशेंट ने कहा कि उसके आर्म में वीकनेस है, बाहों में वीकनेस है, वो कह रहे हैं कि मुझे हाथ उठाने में दिक्कत हो रही है, ऐसा लग रहा है कि, अ, हाथों में कमजोर पड़ गए हैं, या फिर उन्हें बोलने में दिक्कत हो रही है, या फिर फेशियल वीकनेस है, वो सारी चीजें भी अगर वो कह रहे हैं तो अभी भी आप समझ सकते हैं आर्म में जो वीकनेस होता है वो भी MCA middle cerebral artery में कोई स्ट्रोक डेवलप हो रहा है, ऐसा इशारा मिल सकता है। तो हम कह सकते हैं पेशेंट को तुरंत डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है जिसमें एक बार न्यूरॉन्स अगर डैमेज हो गए तो हमारे पास चांसेस रिवाइव करने के, बचाने के बहुत कम हो जाते हैं। इसी तरीके से अगर पेशेंट सुबह सुबह कह रहे हैं मुझसे बोला नहीं जा रहा है, मेरे स्पीच में दिक्कत हो रही है, तो भी हमें देखने की जरूरत होती है स्पीच या स्वेलोइंग की अगर वो समस्या लेकर के अपने फैमिली मेंबर से बात कर रहे हैं तो भी फैमिली मेंबर्स को तुरंत अलर्ट होने की जरूरत होती है। स्पीच में, स्वेलोइंग में अगर दिक्कत है तो जाहिर सी बात है एज ए डॉक्टर हम समझ सकते हैं वर्टिब्रल आर्टरी या फिर पोस्टीरियर इंफीरियर सेरेब्रल आर्टरी का इन्वॉल्वमेंट वहां पर हो सकता है। ऐसे मामलों में भी स्ट्रोक का ये एक लक्षण होता है। ऐसे मामलों में पेशेंट कई बार हमसे यह भी डिस्कस कर सकते हैं, फैमिली वाले यह भी बता सकते हैं कि जब ये सारी चीजें हो रही थी तो फैमिली मेंबर ने सेंसरी सिम्टम्स, जैसे वो कह रहे थे कि मेरे हाथों में ऐसे लग रहा है कोई पिन चुभ रहा है, कुछ निडल चुभ रहा है, इस तरीके की समस्याओं भी पेशेंट अपने फैमिली मेंबर से डिस्कस कर सकते हैं। तो इस तरीके के सेंसरी सिम्टम्स हैं तो भी हमें अलर्ट रहने की जरूरत है। तो यहां पर देखें सेंसरी सिम्टम्स भी अगर पेशेंट ने अपने फैमिली मेंबर से डिस्कस किया है तो भी हम समझ सकते हैं कि ये एक स्पेशल वार्निंग साइन हमारे सामने मिल रहा है। इस तरीके के सिम्टम्स के साथ अगर पेशेंट कह रहे हैं तो इसलिए कहा जाता है बी फॉर बैलेंस। अगर बैलेंसिंग में कोई दिक्कत की शिकायत अपनी फैमिली मेंबर से कोई कर रहे हैं तो उनके फैमिली मेंबर को तुरंत डॉक्टर्स के पास पहुंचने की जरूरत है। अगर आई में कुछ इस तरीके की दिक्कतें हैं जिसमें उस पेशेंट ने कहा कि मुझे आंखों में दिक्कत हो रही है, तुरंत डॉक्टर्स के पास पहुंचने की जरूरत होती है। फेशियल एसिमेट्री अगर पेशेंट के साथ है या आर्म में वीकनेस अगर है, स्पीच में, स्वेलोइंग में या सेंसरी सिम्टम्स है तो भी पेशेंट को तुरंत डॉक्टर के पास पहुंचने की जरूरत होती है। क्यों?
क्योंकि यहां पर टाइम का बहुत बड़ा वैल्यू होता है, टाइम का बहुत बड़ा वैल्यू होता है। इसी वजह से हम यहां पर आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं स्ट्रोक की इस समस्या के बारे में। तो इसीलिए कहा जाता है बी फास्ट, ये कोड बनाया गया है जिसके द्वारा पेशेंट को तुरंत अलर्ट रहने की जरूरत होती है। अब हम इसको एज ए डॉक्टर भी डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले हम उन लोगों को जागरूक करना चाहते हैं जहां हमारी सोसाइटी में बहुत सारे लोगों को यह जानकारी नहीं होती है कि ये स्ट्रोक का कोई सिम्टम है। तो ऐसे मामलों में पेशेंट को तुरंत डॉक्टर के पास मिलना चाहिए। सवाल यह है कि क्या एक गोल्डन टाइम, जैसा हमने आपसे कहा 4.5 आवर्स के पहले पहले अगर पेशेंट के पास जाते हैं, पेशेंट अगर डॉक्टर्स के पास पहुंच जाते हैं ऐसे सेंटर पर जहां नॉन कंट्रास्ट सीटी स्कैन की फैसिलिटी है और डॉक्टर ने एक बार डिसाइड कर लिया कि हमें इसको थ्रोम्बोलाइज करना है, तब तो काफी हद तक हमारे पास चांसेस होते हैं पेशेंट की कंडीशन को बेहतर करने के। वरना अगर गोल्डन टाइम जैसे जैसे बिगड़ता चला जाएगा, हमारे पास पेशेंट की कंडीशन को बेहतर करने के चांसेस कम होते चले जाएंगे। तो यहां पर गोल्डन टाइम का बड़ा रोल होता है, इसलिए पेशेंट के फैमिली मेंबर्स को तुरंत अलर्ट रहने की जरूरत होती है। हायर सेंटर्स पर भी इसी तरीके की अलर्टनेस देखी जाती है। अब सवाल यह है कि क्या हमारे पास पैसे हों, हमारे पास फैसिलिटीज हों, तो क्या हमें कोई दिक्कत नहीं हो सकती, हम तो बच सकते हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि टाइम का यहां पर बहुत बड़ा वैल्यू होता है। यहां पर हम देखें, यहां पर हम देख सकते हैं cause of death of Dhirubhai Ambani, यहां पर दिखाया गया है डेथ क्यों हुआ ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में 2002 में क्यों हुआ। देखिए कारण मेजर स्ट्रोक। शायद इंडिया में इनसे ज्यादा अमीर कोई हो, लेकिन हम समझते हैं कि इस तरीके के मामलों में पेशेंट की कंडीशन कितनी ज्यादा खराब हो सकती है और चाहे जितना भी पैसा हो पेशेंट की लाइफ को बचा पाना कई बार हमारे लिए मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए यहां पर न्यूरॉन्स के लाइफ के आधार पर हम समझ सकते हैं। धीरूभाई अंबानी को पहला जो स्ट्रोक था वो हल्के किस्म का था, बाद में जो स्ट्रोक था वो काफी बड़े लेवल का था, इसलिए उनको बचाया नहीं जा सका। इसलिए पेशेंट को हमें अलर्ट रखना है बी फास्ट की कोडिंग के आधार पर। अब हम इसकी डिटेल स्टडी करने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कितने तरीके के स्ट्रोक हो सकते हैं और इससे कैसे बचा जा सकता है। यहां पर स्ट्रोक होने के बाद हमारे पास चांसेस बहुत कम होते हैं। पेशेंट को कहीं ना कहीं हम फिजियोथेरेपी की बेसिस पर उसे रिहेबिलिटेट करने की कोशिश करते हैं। वहां पर सेकेंडरी या टर्शरी लेवल के प्रिवेंशन की भी कोशिश की जाती है, लेकिन अगर हम कम्युनिटी मेडिसिन के उस टॉपिक को पढ़ लें जहां पर प्राइमोर्डियल प्रिवेंशन, प्राइमरी प्रिवेंशन के लेवल पर ही अगर स्ट्रोक को डेवलप न होने दिया जाए तो पेशेंट की लाइफ को हम बेहतर बना सकते हैं। ये बहुत बुरी कंडीशन होती है क्योंकि एक बार न्यूरॉन्स की अगर डेथ हो जाती है तो आप समझ सकते हैं पूरे के पूरे हमारे क्रैनियल नर्व्स या फिर जो हमारे पेरिफेरल नर्व्स की जो कंट्रोल होता है वो अगर गड़बड़ हुआ तो बॉडी का वो पार्ट अफेक्ट होता है और बहुत हद तक पेशेंट की लाइफ की क्वालिटी खराब होती है। इसीलिए हमें यहां पर पूरी तरीके से इंश्योर करना है प्राइमोर्डियल या प्राइमरी प्रिवेंशन के द्वारा इन सारी चीजों को कम से कम होने दिया जाए। तो यहां पर देखते हैं क्या-क्या कारण हो सकते हैं स्ट्रोक होने के और इसको हम एक बार बना करके समझने की कोशिश करेंगे। स्ट्रोक के दो बड़े कारण देखे गए हैं। यहां पर देखें तो स्ट्रोक में एक कारण होता है कि जो वेसल्स हैं, जो ब्लड की वेसल्स होती हैं वो धीरे-धीरे नैरो हो जाती हैं। इसमें यहां पर देखा जाए तो धीरे-धीरे ये वेसल्स की जो ल्यूमेन होती है वो समय के साथ साथ नैरो होती जाती है। इसी तरीके से एक तरीका ये भी हो सकता है कि यहाँ ब्लड वेसल्स में अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि कोई क्लॉट आकर के इसको एम्बोलाई आकर के इसे यहाँ पर जगह पर आकर के रुक गया, तो कहीं और का एम्बोलाई घूमते टहलते अचानक से आकर के रास्ते को ब्लॉक कर दिया। ये दोनों ही कारण जिनके बारे में हम देखें कि लोकल लेवल पर इसकी ल्यूमेन नैरो हो रही है या फिर अचानक से कोई क्लॉट आकर के इसके जगह पर फंस गया, ये दोनों ही कारण ischemic causes of brain stroke के माने जाते हैं। यहां पर आगे ब्लड का सर्कुलेशन रुकने वाला है, रुक गया है, इस वजह से जो परफ्यूजन है वो सेलुलर परफ्यूजन प्रभावित होगा, इसकी वजह से ब्रेन की सेल की डेथ होती है, ये हम समझ सकते हैं। इसके अलावा एक और तरीका हो सकता है जो हम यहां पर बनाएंगे। अचानक से एक और तरीके में हम समझ सकते हैं कि ब्लड की वेसल्स फट गई हैं। ब्लड की वेसल्स के डैमेज होने की वजह से ब्लड आसपास के एरियाज में फैलने लगा, तो ये हेमरेजेस की वजह से स्ट्रोक डेवलप हुआ है। यहां पर क्या हो गया, अब देखें, ये ब्लड आसपास के एरियाज में हेमरेजेस की वजह से चला गया और इसके कारण ब्लड अब आगे के सर्कुलेशन में बहुत कम जा पा रहा है। आप समझ सकते हैं जब ये कॉम्प्रोमाइज होगा तो आगे के सर्कुलेशन में अब ब्लड कम पहुंच पा रहा है, इसका मतलब यहाँ के जो न्यूरॉन्स होंगे आसपास के उनको न्यूट्रिएंट्स कम मिलेगा। आप इस तरीके का अनुमान लगा सकते हैं। तो यहाँ जो हमारे न्यूरॉन्स हैं आप समझ सकते हैं ना, उनको अब न्यूट्रिशन कम मिलेगा क्योंकि सारा का सारा ब्लड बगल के डायरेक्शन में डाइवर्ट होकर के चला गया। जबकि यहां पर उसी तरीके का कुछ मामला बगल में भी हम देख पा रहे हैं जहां पर न्यूरॉन्स बिल्कुल न्यूट्रिएंट्स उनको नहीं मिल पा रहे हैं। यहां पर देखिए, क्योंकि आगे ब्लड का सर्कुलेशन नहीं हो पा रहा है। इसी तरीके से पहले वाले कारण में भी अगर हम समझने की कोशिश करेंगे तो धीरे धीरे करके ये बढ़ते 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 ऐसा होता है, ल्यूमेन यहां पर, अ, नैरो हो जाती है, पूरी तरीके से खत्म हो जाती है और यहाँ के आगे जो भी न्यूरॉन्स अवेलेबल हैं उनको किसी तरीके का न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंच पाने के कारण इन न्यू-, इन न्यूरॉन्स की डेथ हो जाती है। कुछ इस तरीके का सिंप्लीफाइड वर्जन हम अपने दिमाग में बना करके कल्पना कर सकते हैं। देखें point A, point B, point C, इसको अगर हम यहां पर देखने की कोशिश करेंगे तो हम यहां पर समझ सकते हैं जो पॉइंट सी है ये टोटली अलग है। इसको कहा जाता है haemorrhagic causes of brain stroke. हम इसको क्या कहते हैं, haemorrhagic causes of brain stroke. जबकि ये जो पॉइंट ए और बी जिसको हमने आपको बताया ये इस्चेमिक कॉजेज होते हैं। इसमें इस्चीमिया डेवलप हुआ है। इस्चीमिया क्यों डेवलप हुआ, आगे ब्लड का सर्कुलेशन नहीं पहुंच पा रहा है। अब यहां पर जो पॉइंट ए है इसके बारे में देखने की कोशिश करेंगे तो पॉइंट ए जिसको हमने आपको दर्शाया वहां पर क्या था, धीरे धीरे थ्रोम्बस डेवलप होता जा रहा था। जाहिर सी बात है वो अचानक से नहीं हो रहा, उसकी प्रोसेस में समय लगेगा। आप यहां पर फोकस करेंगे पॉइंट ए के रीजन को अगर आप देखें तो यहां पर जो थ्रोम्बस डेवलप हो रहा है, थ्रोम्बोसिस की जो प्रोसेस है इसको अचानक से नहीं हुआ है, इसके डेवलप होने में लंबा समय लगा होगा। इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर जो थ्रोम्बस डेवलप हुआ और उसको धीरे धीरे प्रोग्रेस करने के पी-, पहले कुछ न कुछ घटनाएं हुई होंगी जो स्लोली प्रोग्रेस की होंगी। इसका मतलब यह है कि पेशेंट ने यहां पर हमारे सामने अलार्म भी दिया होगा हमें या अपने फैमिली मेंबर्स को। डॉक्टर के पास तो लोग बाद में पहुंचते हैं, फैमिली मेंबर्स से इस तरीके की बातें बताते हैं, लेकिन फैमिली के लोग नहीं जान पाते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, बी फास्ट का जो कोड हमने आपके साथ डिस्कस किया उसके पीछे मकसद यही था कि हम family members as a family members अपने आसपास के लोगों की लाइफ के सर्वाइवल को बेहतर बनाने के लिए तुरंत अलर्ट हो जाएं, क्योंकि ये देखा गया है जो ये जो थ्रोम्बस स्लोली डेवलप हो रहा है इसको हम बचा सकते हैं। जैसे हमने लाइपोप्रोटीन मेटाबॉलिज्म के मामलों में आपके साथ डिस्कस किए थे, लाइपोप्रोटीन मेटाबॉलिज्म में हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया था किस तरीके से एथेरोस्क्लेरोसिस डेवलप होता है, और एथेरोस्क्लेरोसिस एक बार जब डेवलप हो जाता है, एथेरोस्क्लेरोसिस वहां पर जब होने लगता है तो थोड़ी देर बाद वेसल्स जो होती हैं वो हार्डन होने लगती हैं, खुरदुरी होने लगती हैं, और वहां पर कुछ देर बाद ऐसा भी हो सकता है कुछ समय के बाद वहां पर प्लेटलेट्स इकट्ठे हो जाएं, फाइब्रिन का डिपोजिशन हो जाए, पूरी तरीके से थ्रोम्बोसिस की जो पूरी पूरी घटनाएं हमने पढ़ रखा है उसको यहां पर देखना होगा। तो क्या हुआ, एथेरोस्क्लेरोसिस, लाइपोप्रोटीन मेटाबॉलिज्म की जो घटनाएं होती हैं, जो हमने देख रखा था, कार्डियक जो सर्कुलेशन होता है, जो कार्डियक जो वेसल्स होती हैं उनमें भी थ्रोम्बस के डेवलप, एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से थ्रोम्बस के डेवलप होने की घटना के बारे में हमने आपको बताया था। इसी तरीके से हमने पेरिफेरल वेसल्स में हमने आपको बताया था क्लॉडिकेशन, लोअर लिम्स में भी कई बार इस्चीमिया डेवलप होता है। वैसे ही यहां पर जो इस्चीमिया डेवलप हो रहा है यह भी एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से हो सकता है। तो यहां पर देखें ये पेशेंट धीरे धीरे करके अपने पेशेंट ऐसे कंडीशन में पेशेंट की हालत खराब होती है, जबकि बगल वाली कंडीशन पॉइंट बी के बारे में जब हम देखते हैं, पॉइंट बी में क्या होता है, पॉइंट बी में अचानक से कहीं और से एम्बोलाई आया। एम्बोलाई कैसे आ सकता है इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन यह जानना जरूरी है कि जो पॉइंट बी है यहां पर पेशेंट की कंडीशन अचानक से खराब होती है, अचानक से खराब होती है, इसमें हमारे पास कोई टाइम नहीं होता है और इसमें कोई दूसरे सोर्स से, चाहे वो कैरोटिड आर्टरी हो, चाहे हार्ट के लेवल पर, आमतौर पर हार्ट के लेवल पर कार्डियक ओरिजिन में ही वहां पर देखते हैं कि कार्डियक अगर सर्कुलेशन स्लगिश अगर हो जाए, थोड़ा धीमे धीमे अगर वेसल्स में ब्लड आगे फ्लो कर पा रही, कहीं ब्लड रुक रहा है, कहां रुक रहा है, ये सारी चीजें भी हम आगे आपके साथ डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये टॉपिक न सिर्फ यहां स्ट्रोक समझाता है बल्कि ये बताता है फिब्रिलेशन क्या होता है, किस तरीके से कार्डियोमायोपैथी का एक कॉम्प्लिकेशन स्ट्रोक हो सकता है, किस तरीके से कार्डियक कैरोटिड आर्टरीज के भीतर एथेरोस्क्लेरोसिस डेवलप होने की वजह से स्ट्रोक हो सकता है। ये डिफरेंट जो टॉपिक्स हम पढ़ते हैं कार्डियोलॉजी के, उनको यहां पर स्ट्रोक के साथ कोरिलेट करने का मौका मिलता है। तो ये सारी चीजें हम यहां पर आपके साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जो एम्बोलाई किसी एक जगह पर, मींस अपनी जगह को छोड़ करके, एम्बोलस अपनी जगह को छोड़ करके हमारे ब्रेन के किसी वेसल को जा करके वहां रुकावट अगर पैदा करता है तो वहां जो समस्या होती है वो अचानक पैदा होती है। तो इस तरीके से इस्चीमिया का जो पहला कारण था वो थ्रोम्बस की वजह से था, थ्रोम्बस की वजह से ये रहा, और दूसरा जो कारण था ये एम्बोलाई की वजह से था। तो ओवरऑल इस्चेमिक कारणों में अगर हम देखें तो ये हो गया हमारा एम्बोलिक कारण और दूसरा थ्रोम्बोटिक कारण। तो ये थ्रोम्बस डेवलप होने की वजह से हुआ। इस्चीमिया की दो अलग अलग हमने टाइप्स देख लिया। हेमरेजिक में क्या होता है, यह भी हमें पेशेंट को वार्निंग यहाँ नहीं मिलने का मौका मिलता है। पेशेंट अचानक से आएगा और यहाँ पर वेसल्स एक बार डैमेज हो गई तो ये भी तुरंत प्रेजेंट करेगा। इसमें किसी भी तरीके का मीन्स हमारे पास चांस बहुत कम होता है, क्योंकि पेशेंट जब तक आएगा तब तक वहां ब्लीड हो चुका होगा। ब्लीडिंग का साइट क्या है ये अलग पॉइंट है, लेकिन अभी सिर्फ इतना समझना है कि कोई वेसल फटी हुई है, कोई वेसल्स डैमेज हुई है, वो डैमेज कौन सी वेसल हुई है ये बाद में हम देखेंगे। लेकिन अभी इतना हमें समझ में आता है कि ओवरऑल मोटे तौर पर अगर हम स्ट्रोक के डिवीजन के बारे में बात करें तो यहां पर होता है एक इस्चेमिक कॉज और दूसरा होता है हेमरेजिक कॉज। अगर ओवरऑल देखा जाए तो भगवान की दया ऐसी रही है कि 85% कॉजेज यहां पर इस्चीमिया की वजह से होते हैं। इस्चीमिया की वजह से हमारे पास 85% कारण होते हैं। यहां पर हम क्यों भगवान की दया या ऊपर वाले की दवा, दया का नाम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये ऐसे मामले हैं जो इस्चेमिक कॉजेज हैं। यहां पर हमारे पास थ्रोम्बोलिसिस के चांसेस होते हैं। थ्रोम्बोलिसिस अगर हमने करा दिया तो पेशेंट की कंडीशन को हम बेहतर कर सकते हैं। जबकि ये जो 15% मामले दूसरे टाइप के होंगे जिसमें हेमरेजेस की वजह से होगा, यहां पर हम थ्रोम्बोलिसिस नहीं करा सकते हैं। इस 15% मामलों में सर्जरी या दूसरे ऑप्शंस ही हमारे पास अवेलेबल होते हैं और इसमें थ्रोम्बोलिसिस न करा पाने की वजह से हाईली एक्सपर्ट डॉक्टर्स की यहां पर हमें जरूरत पड़ती है। तो जो पहला 85% मामला है इसमें हम थ्रोम्बोलिसिस कर सकते हैं। सवाल कुछ और भी एडिशनल चीजों पर, जैसे हम धीरे धीरे करके डीपली हम जाएंगे, मैंने आपको बताया यहां पर सारे ट्रैक्स के बारे में हम पढ़ेंगे, हम उसका क्लिनिकल ओरिएंटेशन पढ़ेंगे, हम उसको समझने की कोशिश करेंगे। क्रेनियल नर्व का एग्जामिनेशन, क्रेनियल नर्व कहां से गुजरती है, ये जितना भी हम NEUROANATOMY में पढ़ते हैं, विश्वास रखिए ये पूरा का पूरा जो टॉपिक 10 से 12 घंटे का हम लोग अब डिस्कस करेंगे उसमें NEUROANATOMY पूरी तरीके से कवर हो जाएगा, न्यूरोलॉजी का मैक्सिमम टॉपिक कवर हो जाएगा और इसी तरीके से जो थ्रोम्बस के बनने की प्रक्रियाएं या फिर फार्मा के लेवल पर जो हमारा डिस्कशन हो सकता है वो सारी चीजें यहां पर कवर हो जाती हैं। कई सारी चीजें एक साथ असेंबल्ड होने वाली हैं, इसलिए एक काफी इंटरेस्ट बनता है। लेकिन हमें क्लिनिकली ओरिएंट रहते हुए यहां पर समझने का यहां हमें वो ओरिएंटेशन जरूर बनाए रखना है कि हम पढ़ क्यों रहे हैं, क्योंकि जब तक हम पढ़ने का कोई लास्ट हमारा कंक्लूजन नहीं मिलता तब तक हम उस डायरेक्शन में अच्छे तरीके से सोच नहीं पाते। लॉजिकली हमें यहां पर सोचते हुए चलना है। तो मैंने आपको बताया 85% कारण जो होते हैं यहां पर इस्चेमिक होते हैं, 15% हेमरेजिक होते हैं। इसमें भी अगर इस्चेमिक को 100% मान लिया जाए तो इसको अगर इस्चेमिक को, को अगर हम 100% मानते हुए देखें, इसको ओवरऑल इस्चीमिया के लेवल पर अगर हम डिसाइड करते हैं तो इस्चीमिया का करीब 60% इस्चीमिया थ्रोम्बस की वजह से होता है, 40% इस्चीमिया एम्बोलाई की वजह से होता है। इस बात का कहने का मतलब क्या है, यहां पर भी भगवान ने हमारी थोड़ी मदद की पेशेंट की लाइफ को बचाने के लिए, क्योंकि थ्रोम्बस जो होता है वो धीरे धीरे डेवलप होता है, थ्रोम्बस अचानक से डेवलप नहीं होता है, थ्रोम्बस धीरे धीरे करके डेवलप करेगा। इसलिए पेशेंट हमारे पास बात कहते हुए मीन्स इस तरीके से बताएंगे कि मुझे ऐसा लग रहा था मेरे हाथों में कमजोरी आ रही है, लेकिन मैंने अवॉइड किया। अवॉइड करने की जरूरत नहीं है। अगर पेशेंट ने कहा मेरी आंखों में विजन में दिक्कत हो रही थी, उसने अवॉइड किया, अवॉइड नहीं करना है।
ऐसे पेशेंट ने कहा मेरा चेहरा थोड़ा सा टेढ़ा हो रहा था लेकिन मैंने ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन ध्यान देने की जरूरत है, हमें ध्यान देने की जरूरत है। तुरंत हायर सेंटर पर जाकर के बात करने की जरूरत होती है ताकि हम पेशेंट की लाइफ को बेहतर कर सकें। हालांकि ये होने ही ना पाए, थ्रोम्बस क्यों डेवलप हो रहा है आप इसका कारण देख सकते हैं ना। यहां पर अगर आप फोकस करेंगे तो आप समझ सकते हैं ना, यहां पर थ्रोम्बस डेवलप ही क्यों हुआ। यहां पर थ्रोम्बस के डेवलप होने का कारण था एथेरोस्क्लेरोसिस। जाहिर सी बात है पेशेंट को अगर हम समय रहते ही लिपिड प्रोफाइल की टेस्टिंग अगर हमने करा दिया, अगर हमने देखा लिपिड प्रोफाइल उसका डिरेंज्ड है, उसमें रिस्क है एथेरोस्क्लेरोसिस का, तो हम एंटीप्लेटलेट थेरेपी हम स्टार्ट करके स्टेटिन्स का इस्तेमाल करके इस तरीके के थ्रोम्बस को बचने, डेवलप होने से बचा सकते हैं। जैसे कोरोनरी आर्टरीज, हमने कहा ना बॉडी का सिर्फ एक हिस्सा नहीं, कई सारे हिस्सों पर इसका दुष्परिणाम हो सकता है इस तरीके के एथेरोस्क्लेरोसिस का। इसलिए लाइपोप्रोटीन जो मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस है उसको बहुत बारीकियत से, बहुत तरीके से हमको एक एक चीज समझने की जरूरत होती है। एथेरोस्क्लेरोसिस को अगर हम रोक देंगे तो इस तरीके की नैरोइंग नहीं होगी, इस तरीके की नैरोइंग नहीं होगी। तो इतने बड़े कारण में जो इस्चेमिया का 60% पार्ट जो थ्रोम्बस की वजह से जो स्ट्रोक डेवलप होता है उससे हम पेशेंट को बचा सकते हैं। एक चीज और, थ्रोम्बस जो डेवलप होता है, थ्रोम्बोसिस की वजह से जो इस्चेमिक कॉजेज ऑफ स्ट्रोक होता है उसमें पेशेंट रात में अपनी प्रेजेंटेशन लेकर के आते हैं। वो कहते हैं कि रात के समय मुझे मींस अर्ली मॉर्निंग में जब मैं उठा और उसके बाद जब मैं ब्रश करने जा रहा था तो मुझे लगा कि मेरा चेहरा टेढ़ा हो गया, मुझे लगा कि मैं अच्छे तरीके से ब्रश नहीं कर पा रहा हूं या फिर मैं खड़ा नहीं हो पा रहा हूं, इस तरीके की दिक्कत वो कह रहे हैं। तो रात के समय थ्रोम्बोसिस की प्रोसेस ज्यादा होती है। क्यों? क्योंकि आप समझ सकते हैं रात के समय पेशेंट सोए हुए होते हैं और उनकी जो कंडीशंस होती है उसमें ब्लड का फ्लो थोड़ा स्लगिश होता है, थोड़ा धीमा होता है और इस वजह से वहां पर थ्रोम्बस के डेवलप होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। जबकि डे टाइम में एम्बोलाई कहीं और हो रहा है, एम्बोलाई डेवलप हुआ और वो घूमते टहलते जा करके स्ट्रोक करा सकता है। Embolic causes of brain stroke develop इस तरीके से होता है। तो ये चीजें हो सकती है। दिन में कई बार ऐसा होता है हाई हाइपरटेंशन के पेशेंट्स में बहुत एक्सेसिव वो वर्क कर रहे हैं और उनको पता नहीं है, ये जो हेमरेजिक कॉजेस जिसके बारे में हमने अभी डिस्कस किया है वो भी हो सकता है। हेमरेजेस जो होते हैं डे टाइम में डेवलप होते हैं और उसके होने का कारण यही होता है, हेमरेजिक कॉजेस की वजह से जो स्ट्रोक डेवलप होता है वो एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हैं और उनका ब्लड प्रेशर बढ़ गया और आप समझ सकते हैं एन्यूरिज्म कहीं पर हुआ है। ये सारे कारण अभी हम आपके साथ वन बाय वन डिस्कस करेंगे। एन्यूरिज्म हुआ है या ब्लड वेसल्स कहीं पर कमजोर है, वो अचानक से फट गई हाइपरटेंशन की वजह से, तो इसलिए हेमरेजिक के जो कारण होते हैं उनमें भी पेशेंट जो है हमारे पास दिन के टाइम में आते हैं। अब सवाल यह है कि हमने गोल्डन टाइम की बात किया जो हमने कहा 4.5 आवर्स होता है। ये कब से, जैसे अभी मैंने आपको कहा थ्रोम्बोसिस वाले पेशेंट में तो धीरे धीरे करके प्रोग्रेस करता है, सुबह कहेगा था, फिर शाम को कहेगा मैं ठीक हो गया, फिर कहेगा कि नहीं कल फिर डेवलप हो गया, फिर उसकी हालत खराब होती, फिर डॉक्टर के पास वो भागता है। इस तरीके से जो रुक रुक करके जो होता है, तो इसमें हमें कहना होता है कि जो लास्ट जो क्लिनिकल जो प्रेजेंटेशन लिया है उससे हम 4.5 आवर्स का टाइम लेते हैं। मतलब ये नहीं कि हमने पेशेंट ने अगर पहले कह दिया और उसके बाद वो थोड़ी देर बाद कहता नहीं नहीं मैं ठीक हो गया, और उसके बाद फिर दोबारा वो कहता है, तो जो दोबारा कहा वहां से लेकर के हम 4.5 आवर्स का टाइम लेते हैं। मतलब रात के समय अगर मान लीजिए डेवलप हो गया, सपोज करिए एक तरीका यह भी हो सकता है, रात के समय थ्रोम्बोसिस डेवलप हो गया, पेशेंट सुबह उठ करके वो महसूस जब करना शुरू कर दी उस समय से अलार्मिंग टाइम को आप जोड़िए और 4.5 आवर्स तक आगे जाकर के हमें देखना होता है। उसी टाइम में हर एक सेकंड को वैल्यू देते हुए तुरंत पेशेंट को डॉक्टर के पास जाने की जरूरत होती। अब सवाल यही पर यह भी आता है कि इस तरीके के मामलों में हमारे पास ऑप्शन क्या होता है। डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर हमें नॉन कॉन्ट्रास्ट सीटी स्कैन करा करके, मीन्स एज ए डॉक्टर हम यही करते हैं, हमें जानना होता है कि थ्रोम्बोलिसिस कराना या नहीं कराना। हालांकि हमारे हमारे पास सेफ साइड होता है, 85% मामलों में हेमरेजेस नहीं होते हैं, 85% मामलों में इस्चीमिया की वजह से होता है, इसलिए हम थ्रोम्बोलिसिस करा सकते हैं। पेशेंट को तुरंत इंश्योर करना होता है। अभी मैंने आपसे कहा कि पेशेंट जब थ्रोम्बोसिस की प्रोसेस की वजह से थ्रोम्बस जब डेवलप हो रहा है तो उस समय कई बार ऐसा कहते हैं पेशेंट कि मैं ठीक हो गया, फिर दोबारा से ऐसा लगा मुझे कमजोरी आ गई, कई बार ऐसा भी पेशेंट कहते हैं। आप इस चीज को यहां पर बना करके देखने की कोशिश करें, ये जो थ्रोम्बोसिस की वजह से होने वाले इस्चेमिक कॉजेज ऑफ स्ट्रोक होते हैं, इनके लेवल पर जब हम बात करेंगे तो देखेंगे थ्रोम्बस कई बार डेवलप होता है और वो अपनी जगह पर ही एंटीकोआगुलेंट, नेचुरल एंटीकोआगुलेंट प्रॉपर्टीज की वजह से डिसॉल्व भी होता रहता है। तो आप देखें यहां पर हम इस चीज के बारे में थोड़ी सी एक इमेज बनाने की कोशिश करेंगे। आप देखें ये ब्लड वेसल है जिसमें थ्रोम्बस डेवलप हो रहा था। हम सिंपल सी बात कह सकते हैं यहां पर क्या हो रहा है, थ्रोम्बस धीरे धीरे करके डेवलप हो रहा है। एथेरोस्क्लेरोसिस पहले हुआ, एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से ये देखिए अभी वॉल नैरो हो रही है, यहाँ की दीवारें नैरो हैं और इसके ऊपर धीरे धीरे करके ये प्लेटलेट्स आकर के इकट्ठे हो गए, प्लेटलेट्स आकर के इकट्ठे हुए और इन्होंने रास्ते को नैरो कर दिया, ऐसा हम देख सकते हैं। रास्ता जब नैरो होता है उसके बाद हमारी बॉडी की एंटीकोआगुलेंट मैकेनिज्म इस पर काम करती है। क्या एंटीकोआगुलेंट मैकेनिज्म हमारी बॉडी की कई बार काम करने लगती है। हमारी बॉडी नहीं चाहती इस तरीके की कोई दिक्कत पेशेंट को होने लगे। जैसे हम जानते हैं anti thrombin three, protein C, protein S, इनके बारे में हम जानते हैं। तो वो एंटीकोआगुलेंट जो हमारी प्रॉपर्टीज है, हमारी बॉडी में इस तरीके के अननेसेसरी क्लॉट ना डेवलप होने पाए, हमारी बॉडी में इस तरीके के थ्रोम्बस का डेवलपमेंट ना होने पाए, बॉडी ऐसा प्रयास करती है, कुछ ऐसी एंटीकोआगुलेंट चीजें रिलीज करती है जिसकी वजह से थोड़ी देर बाद ऐसा हो सकता है ये क्लॉट डिसॉल्व हो जाए और उसके बाद फिर से ब्लड का सर्कुलेशन इंश्योर हो जाए। तो ऐसा जब होता है तो पेशेंट बार बार मीन्स थोड़े थोड़े मीन्स उनकी जो कंडीशन है कई बार खराब होती है, फिर वो ठीक हो जाते हैं। तो इसको हम ऐसा मान सकते हैं कि यहां पर हमारे पास अलार्म के साथ साथ भगवान ने थोड़ा समय भी दे दिया बचाने के लिए, तो इसलिए ऐसे मामले को TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK कहते हैं। इसे इस तरीके की घटनाओं को हम टीआईए की कैटेगरी में रखते हैं। ऐसे मामलों में भी हमें बहुत मीन्स रिलैक्स होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये देखा जाता है अगले ही 24 टू 48 आवर्स के भीतर 25% पेशेंट्स में कंप्लीट स्ट्रोक डेवलप होने का रिस्क हो जाता है। तो कंप्लीट स्ट्रोक डेवलप हो सकता है अगले 24 से 48 आवर्स के भीतर। इसलिए हम ऐसे मामलों में भी बिल्कुल अलर्ट रहने की जरूरत है। ये बल्कि भगवान ने एक तरीके से पेशेंट को बचाने के लिए एक बार अलार्म दिया कि भाई मैंने यहाँ क्लॉट बनाया, क्लॉट को डिसॉल्व हमारी बॉडी ने नेचुरली कर दिया, लेकिन अभी भी वहां की दीवारें खुरदरी हैं, रफ सरफेस अभी भी वहां पर बना हुआ है। वो जो रफ सरफेस है, दोबारा अगली बार जब वहां प्लेटलेट्स इकट्ठे होंगे तो हो सकता है हमारा एंटीकोआगुलेंट मैकेनिज्म काम न कर पाए और कंप्लीट स्ट्रोक डेवलप हो जाए। इसलिए कहा जाता है अगले 24 टू 48 आवर्स के भीतर 25%, लगभग 25% पेशेंट्स में कंप्लीट स्ट्रोक डेवलप हो जाता है। इसलिए हमें डरने की जरूरत होती है और पेशेंट के साथ बिल्कुल सही तरीके से मैनेज करने की जरूरत होती है। हम TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK को ऐसे आसानी से नहीं ले सकते हैं क्योंकि अगले कुछ ही समय बाद कंप्लीट स्ट्रोक भी डेवलप हो सकता है। तो चलते हैं, बात करते हैं TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK के बारे में। तो अब हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK के बारे में। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे थ्रोम्बोसिस की इस घटना में, जहां पर थोड़ी देर बाद एंटीकोआगुलेंट काम करेंगे, उसके बाद वो डिसॉल्व करेंगे, लेकिन आगे भी रिस्क बना रहता है। जब ये TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK की घटना के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम कंप्लीट स्ट्रोक के बारे में डिस्कस करेंगे, इसे कैसे मैनेज करते हैं। मैनेजमेंट पहले जरूरी है, बाद में हम क्यों हुआ, कैसे हुआ, किस रीजन पर हुआ, वो बाद में हम डिसाइड कर लेंगे। मैंने आपको बताया ये इमरजेंसी सिचुएशन होती है, पहले पेशेंट की लाइफ को बचाना है, और जब एक बार पेशेंट की लाइफ को हम स्टेबल मीन्स उसकी कंडीशन को बेहतर कर लेंगे, तब जाकर के हम थोड़ा सा कोशिश करेंगे इस चीज को जानने की किस रीजन में हुआ, क्यों हुआ है, कहां कहां हुआ है, कौन कौन से पार्ट्स अफेक्टेड हैं। इसलिए सबसे पहले हमें इमरजेंसी लेवल पर डिसाइड करने की जरूरत होती है। खैर, कंप्लीट स्ट्रोक को हम थोड़ी देर में डिस्कस करने वाले हैं, अभी TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK के बारे में बात करेंगे। तो मैंने आपको बताया ना कि आमतौर पर वेसल्स की नैरोइंग होती है, और इस नैरोइंग के मामलों में हम यहां पर देख सकते हैं पेशेंट के नैरोइंग जो ब्लड वेसल्स होती है उनमें नैरोइंग की वजह से वहां पर थ्रोम्बस का फॉर्मेशन होता है, एथेरोस्क्लेरोसिस की घटना हो सकती है। यहां पर नैरोइंग के बाद यहां पर थ्रोम्बस का फॉर्मेशन करा दे, ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। यहां पर इसके बाद हम देखते हैं हमारी बॉडी का जो एंटी कोआगुलेंट प्रॉपर्टीज रखने वाले protein C, protein S, anti thrombin, ये हमें बचाने का प्रयास करते हैं और थोड़ी देर बाद ये क्लॉट डिसॉल्व हो जाता है। इस तरीके से पेशेंट जितने भी हमने कहा ना बी फास्ट के जितने भी सिम्टम्स थे, हो सकता है पेशेंट में डेवलप हुए हों, लेकिन थोड़ी देर बाद वो रिजॉल्व हो गए हों। क्यों? क्योंकि हमारी बॉडी के एंटीकोआगुलेंट मैकेनिज्म ने उसको बेहतर कर दिया, फिर से कंडीशन को रिजॉल्व कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि क्लॉट अपने आप नेचुरल तरीके से डिसॉल्व हो गया, लेकिन हम पूरी तरीके से डिसॉल्व नहीं हुआ है, वेसल की दीवारें अभी भी उतनी ही रफ बनी हुई हैं। दोबारा जब थ्रोम्बस डेवलप होगा तो हो सकता है कंप्लीट थ्रोम्बस वहां पर डेवलप हो जाए। तो इसीलिए यहां पर देखते हैं सिम्टम तो आमतौर पर, अ, विद इन आवर या फिर 30 मिनट्स, 10 मिनट्स, 20 मिनट्स, कई बार मैक्सिमम 24 आवर्स के भीतर भीतर डिसॉल्व हो जाते हैं, कंडीशन रिजॉल्व हो जाती है थ्रोम्बस के डिसॉल्व हो जाने की वजह से ऐसा हो सकता है। लेकिन अभी भी हमें ध्यान रखना है, पेशेंट ने अगर बी फास्ट की कोड में से कोई भी सिम्टम या फिर एक से ज्यादा सिम्टम्स के बारे में बात किया है तो तुरंत हमें डॉक्टर्स के पास मिलना है, क्योंकि यहां पर हमारे पास ठीक है थोड़ा सा सेफ्टी मार्जिन हमारे पास मिल गया है, हमारे पास थोड़ा टाइम है, हम पेशेंट को अच्छी तरीके से चेक कर सकते हैं, पता कर सकते हैं थ्रोम्बस कहां डेवलप हुआ है, थ्रोम्बस को हम डिसॉल्व कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम कर सकते हैं। तो हमें पता होना चाहिए अगर पेशेंट ने कहा बैलेंसिंग में दिक्कत हो रही है, यानी पैराप्लेजिया जैसी चीजें भी पेशेंट बता सकते हैं, लोअर लिम्ब में वीकनेस है, इसका मतलब ये हुआ एज ए डॉक्टर हम कह सकते हैं एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी में कोई दिक्कत हुई है, लेकिन वहां पर जो थ्रोम्बस डेवलप हुआ हो सकता है पेशेंट का है थोड़ी देर बाद मेरा रिजॉल्व हो गया, इसलिए क्या जरूरत है डॉक्टर के पास जाने की। लेकिन डॉक्टर के पास जाने की जरूरत है, क्योंकि ये ठीक बात है कि विद इन आवर ये रिजॉल्व हो गया, लेकिन आने वाले समय में अगर दोबारा डेवलप हुआ तो बहुत बड़े लेवल पर होगा और उसके बाद कंप्लीट स्ट्रोक यहां पर हो सकता है, इसलिए हमें यहां ध्यान देने की जरूरत है। इसी तरीके से पेशेंट कह सकते हैं उनकी आई में दिक्कत हो गई, ऑप्थेल्मिक आर्टरी की ब्लॉकेज हो सकता है, जिसके कारण वो कह रहे हैं कि हमें ट्रांजिएंट ब्लाइंडनेस हुआ और ब्लाइंडनेस करीब 30 मिनट तक बना रहा, उसके बाद कंडीशन रिजॉल्व हो गई, ऐसा भी वो कह सकते हैं। इसी तरीके से पेशेंट कह सकते हैं फेशियल एसिमेट्री की बात, जो कि मिडिल सेरेब्रल आर्टरी के इन्वॉल्वमेंट की वजह से होता है। इसी तरीके से पेशेंट ने कहा कि मैं ब्रश कर रहा था और सुबह सुबह उठा, मैं ब्रश कर रहा था। मैंने आपको बताया ना, रात के समय ये चीजें थ्रोम्बस ज्यादा डेवलप होते हैं, ब्लड जो है स्लगिश मीन्स थोड़ा सा धीमा स्लो सर्कुलेशन होने की वजह से रात के समय पेशेंट की कंडीशन में थ्रोम्बस डेवलप होने का रिस्क ज्यादा होता है। तो सुबह सुबह उठा, उसे खड़ा नहीं होया जा रहा है। इसी तरीके से पेशेंट ने कहा कि मैं जब सुबह उठा तो देखा जब ब्रश करने जा रहा तो मेरा चेहरा टेढ़ा हो गया, या फिर पेशेंट ने कहा मुझसे ब्रश करते समय मेरे ऐसा लग रहा था मेरे हाथों में जान नहीं है। इस तरीके की बात कह रहे हैं तो हमें डरने की आवश्यकता है। देखें आर्म में वीकनेस है, फेशियल वीकनेस भी हो सकती है, मिडिल सेरेब्रल आर्टरी में कोई इस तरीके का थ्रोम्बस डेवलप हो रहा है। हालांकि कई बार ऐसा होता है कि हमारी एंटीकोआगुलेंट जो मैकेनिज्म है वो इस घटना को रिजॉल्व कर देती है, लेकिन हमें पता है ना यहाँ पर कम्युनिटी मेडिसिन का इतना बड़ा इंपॉर्टेंस होता है कि हम कई बार ऐसा होता है सोचते हैं काश ये घटना डेवलप ही ना होने पाई होती, क्योंकि पेशेंट कई बार जब आते हैं हमारे पास तो गोल्डन टाइम भी हमारे पास क्रॉस हो चुका होता है और अब उनकी कंडीशन को बेहतर बनाने का हमारे पास कोई चांस नहीं होता है। तो इसलिए हमारे पास प्राइमरी प्रिवेंशन या प्राइमोर्डियल प्रिवेंशन बेहद जरूरी होता है। हम लिपिड प्रोफाइल को खराब ना होने दें, बीच बीच में अपने हेल्थ का चेकअप कराते रहें, हम अपने हेल्थ की क्वालिटी लगातार इंश्योर रखें ताकि इस तरीके की घटनाएं ना हो, क्योंकि एक बार अगर हो जाता है तो आप समझ सकते हैं न्यूरॉन्स दोबारा रीजनरेट नहीं कर पाते। देखते हैं आर्म्स में वीकनेस हो गया, इसी तरीके से पेशेंट ने कहा स्पीच, स्वेलोइंग, तो ऐसा वर्टिब्रल आर्टरी या पोस्टीरियर इंफीरियर सेरेब्रल आर्टरी के इन्वॉल्वमेंट की वजह से हो सकता है। हालांकि अगर पेशेंट ने कहा थोड़ी देर बाद घटना रिजॉल्व हो जाती तो भी हमें अलार्मिंग सिचुएशन में रहना होता है, क्योंकि इन सारे चीजों में टाइम का बड़ा वैल्यू होता है। तुरंत हमें हायर सेंटर की ओर जाना चाहिए और पेशेंट को डॉक्टर के साथ कंसल्ट करने की जरूरत होती है। आमतौर पर हम जानते हैं अगर ऐसी घटनाएं हो रही हैं जिसमें पेशेंट ने हमें कुछ अपने घर वालों से बात किया, ये सोसाइटी को जरूर जागरूक रहने की जरूरत है। पेशेंट ने घर वालों से डिस्कस किया आगे क्या करना है, आगे क्या करना है, एक घंटे के भीतर सिम्टम्स ठीक हो गए, लेकिन तुरंत हमें डॉक्टर से तब भी मिलना है। हमारे जो हायर सेंटर्स होते हैं वहां पर जाकर के पेशेंट को अपनी कंडीशंस के बारे में और वर्कअप कराने की जरूरत है। आमतौर पर सिम्टम्स 30 मिनट, 1 आवर, मैक्सिमम 24 आवर्स के भीतर भीतर रिजॉल्व हो जाते हैं, लेकिन आने वाले समय में पर्सन 48 आवर्स के भीतर भीतर मेजर रिस्क उसमें हो सकता है, इसलिए हमें यहां पर जागरूक रहने की जरूरत होती है। और यहां पर हम ध्यान रखते हैं एक स्कोरिंग के द्वारा पेशेंट की कंडीशन को समझने की कोशिश करते हैं, जिसे हम A B C D two risk factor के बारे में बात करते हैं। ये A B C D two risk factor क्या होता है, एज ए डॉक्टर हम देखने की कोशिश करते हैं पेशेंट में अगले 24 से 48 आवर्स के भीतर स्ट्रोक के डेवलप होने का कितना चांस हो सकता है। इसमें हम देखते हैं एज को, ए का मतलब एज, एज कितना है, अगर 60 ईयर से ज्यादा है तो हम 1 वैल्यू देते हैं। ऐसे मामलों में 1 वैल्यू दी जाती है A B C D two score में A for age, B for BP, बीपी अगर उनका हाई रेंज में है 140 और 90 से अबव है तो भी हम वन स्कोर देते हैं। ऐसे क्लिनिकल सिम्टम्स, जैसे पेशेंट ने कहा कि मेरे हाथों में अपर लिम्स में वीकनेस है, ऐसा लग रहा था मेरे दम नहीं था, बाद में ठीक हो गया, लेकिन डॉक्टर साहब सुबह सुबह जब मैं उठा तो उसमें ऐसा लग रहा था ब्रश करते समय मेरे हाथों में जान कम है। तो अगर अपर लिम्ब में वीकनेस है तो ऐसे मामलों में हम टू पॉइंट्स देते हैं। लेकिन अगर पेशेंट ने कहा कि मुझे स्पीच में डिफिकल्टी थी लेकिन हाथों में उतनी वीकनेस नहीं थी, तब हम एज ए डॉक्टर वन स्कोर देते हैं। इतना ही नहीं, पेशेंट ने कहा, अगर हमने पेशेंट से बात किया और उनसे पूछा कि आपको ये लक्षण कितने समय तक बने रहे, अगर उनसे हम पूछते हैं कि ये सिम्टम्स कितने समय तक बना रहा, तो अगर एक घंटे से ज्यादा समय तक ये सिम्टम्स बने रहे, इसका मतलब ये थ्रोम्बस बहुत स्ट्रांग लेवल का डेवलप हुआ था। Transient Ischemic Attack के दौरान थ्रोम्बस बहुत बड़े लेवल का डेवलप हुआ था, जिसको डिसॉल्व करने में बॉडी की नेचुरल मैकेनिज्म को बड़ा लंबा समय लग गया। इसका मतलब ये हुआ कि ये घटना सिक्सटी मिनट से ज्यादा समय की रही और इसमें हम टू पॉइंट्स देते हैं। अगर पेशेंट ने कहा नहीं डॉक्टर साहब दस मिनट से ज्यादा था लेकिन एक घंटे के पहले पहले वो डिसॉल्व हो गया, इसका मतलब उसे हमें वन स्कोर देना है। अगर टेन मिनट्स के पहले ही वो घटना मीन्स वो थ्रोम्बस डिसॉल्व हो गया तो हम जीरो पॉइंट देते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि पेशेंट को हम कह सकते हैं ना कि अगर टेन मिनट से पहले हो गया इसका मतलब ठीक ठीक है, बहुत नैरो थ्रोम्बस डेवलप हुआ था जो अपने आप ही जल्दी ही डिसॉल्व हो गया। अगर टेन मिनट से ज्यादा और एक घंटे तक वो बना रहा, घटना रिजॉल्व मीन्स जो कंडीशंस थी उसको रिजॉल्व होने में टाइम लगा, इसका मतलब हमें वन पॉइंट देना। अगर एक घंटे से ज्यादा रहा यानी थ्रोम्बस बड़े लेवल का डेवलप हुआ था, ऐसे मामलों में हमें टू स्कोर देना होता है। डायबिटीज के जैसे अगर वहां पर कंडीशन है, डायबिटीज और हाइपरटेंशन आप समझ सकते हैं स्ट्रोक के बड़े कारण होते हैं। अभी मैंने आपसे कहा था ना हाइपरटेंशन के मामले को भी वन वैल्यू देते हैं, वन फोर्टी बाई नाइंटी से ऊपर अगर मामला है तो वन स्कोर देना है। ऐसे ही डायबिटीज है और person oral anti means diabetic drugs ले रहे हैं या इंसुलिन ले रहे हैं तो ऐसे मामलों में भी हमें वन वैल्यू देनी होती है। और ध्यान रखना है अगर पेशेंट का स्कोर सेवन या सेवन से ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब यह है अलार्मिंग कंडीशन है, पेशेंट को भगवान ने बचा लिया, इस तरीके से हम पेशेंट को कहेंगे और उन्हें बताएंगे कि आप में अगले twenty, twenty two, twenty four से फोर्टी एट आवर्स या फोर्टी एट आवर्स के भीतर भीतर ट्वेंटी फाइव परसेंट तक चांस है कि आप में मेजर स्ट्रोक होने का। इसका मतलब यह है कि पेशेंट में आने वाले समय बहुत क्रिटिकल है और हमें पेशेंट को अब बहुत अच्छे से इवेलुएट करने की जरूरत है। ये इस तरीके का थ्रोम्बस डेवलप हो रहा है तो ये कहां डेवलप हो रहा है, किस जगह डेवलप हो रहा है, उसको पता करना है। कई बार ऐसा होता है इम्बोलाई की वजह से, जैसे मैंने आपसे कहा ना कि उसमें क्लॉट कहीं और बना और वो इम्बोलस के रूप में अपनी जगह को छोड़ करके ब्रेन के किसी सर्कुलेटरी पार्ट को जाकर के प्रभावित कर रहा है, एमसीए को, एसीए को या फिर पीसीए को प्रभावित कर रहा है। तो यहां पर क्या होता है, posterior cerebral artery, vertebral artery या फिर middle cerebral artery, anterior cerebral artery, कहीं पर भी वो क्लॉट जा करके रुक सकता है। तो उन सारी चीजों के बारे में जानना कि उसका ओरिजिन क्या है, क्लॉट आया कहां से। अगर इम्बोलाई ही का अगर हमें डाउट लग रहा है तो इम्बोलाई कहां आ रहा है उसका भी हम वर्कअप, वर्कअप कर सकते हैं, क्योंकि अभी पेशेंट Transient Ischemic Attack के मामले में, हालांकि मैक्सिमम मामलों में ये थ्रोम्बस की वजह से होता है। तो ये पेशेंट जो ही हमारे पास आता है, हमें वैल्यू मिल गई सेवन या सेवन से ज्यादा, तो तुरंत हमें ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देना। क्या ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे? लोडिंग डोज के रूप में हम एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रिल देना शुरू कर देंगे। Three hundred M G, three hundred M G stat dose देंगे और अगले दिन हम seventy five, seventy five M G पर उसको ट्रांसफर कर देंगे। इतना ही नहीं, हाई डोजेज ऑफ एटोरवेस्टेटिन भी देना शुरू कर देंगे। मैंने आपको बताया ना कि ऐसे मामलों में हमारे पास चांस है। काश अच्छा होता कि पेशेंट का लिपिड प्रोफाइल हमें पहले से पता होता तो हम उसकी कंडीशन को और समय से पहले बिगड़ने से पहले ठीक कर सकते थे। तो यहाँ पर देखें एटोरवेस्टेटिन जो है 40 mg के साथ यहाँ पर हम हाई डोजेस दे सकते हैं। इसके अलावा इंडियन पॉपुलेशन में या एशियन पॉपुलेशन में होमोसिस्टीन का लेवल हाई होने का रिस्क होता है, तो ऐसे मामलों में vitamin B six, B nine, B twelve भी हमें स्टार्ट करना होता है। जब एक बार मेडिसिन हम स्टार्ट कर दिए, अब हमारे पास टाइम होता है। इमरजेंसी के मामलों में पहले कंडीशन हमें ठीक स्टेबल करने की होती, उसके बाद हम डिटेल वर्कअप बाद में करते हैं। तो यहां पर देखें अब हम वहां पर वर्कअप करेंगे, ईसीजी को चेक करेंगे। यहां पर देखा गया है एम्बोलाई के डेवलप होने का बड़ा कारण एट्रियल फिब्रिलेशन होता है। एम्बोलाई तो नहीं डेवलप हुआ है, अगर हुआ है तुरंत हमें डेबिगेट्रॉन या रेवोरा रेवोरक्साबैन स्टार्ट कर देना चाहिए, क्योंकि ये ड्रग्स हमारे अगर इस तरीके का कुछ भी यहां पर एट्रियल फिब्रिलेशन की वजह से क्लॉट अगर डेवलप हो रहा है, हो सकता है कई बार छोटे क्लॉट हों, अगर क्लॉट को हम डिसॉल्व नहीं करेंगे तो हमारे पास पेशेंट की कंडीशन आने वाले समय में अगर एम्बोलाई बड़े लेवल पर डेवलप हो गए तो ब्रेन के मल्टीपल पार्ट्स को प्रभावित कर सकते हैं। हमने यहां पर समझना है थ्रोम्बोसिस की जो घटना होती है वो हो सकता है ब्रेन के किसी खास पार्ट को प्रभावित कर रहा है, लेकिन अगर एम्बोलाई है तो ब्रेन के मल्टीपल पार्ट्स को वो इन्वॉल्व कर सकता है, इसीलिए हम यहां पर मेडिसिन स्टार्ट कर देते हैं। इसके बारे में जो ड्रग्स का जो डिटेल स्टडी हम फार्मा में इस पर बात करेंगे। इसके अलावा हमें देखना होगा कोई थ्रोम्बस का कोई और ओरिजिन तो नहीं है, तो इसीलिए हम ट्रांसथोरेसिक इकोकार्डियोग्राफी या फिर हम इस तरीके के लेवल पर ट्रांसओसोफेजियल इकोकार्डियोग्राफी करा करके म्यूरल थ्रोम्बोसिस की घटना के बारे में रूल आउट करने का प्रयास करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जो थ्रोम्बस होता है वो कैरोटिड आर्टरी के लोकेशन से घूमते टालते ऊपर की ओर जाता है, तो हमें कैरोटिड आर्टरी का डॉपलर स्कैन कराने की जरूरत है। डॉपलर स्कैनिंग के बाद कैरोटिड आर्टरी के लेवल पर कोई थ्रोम्बस तो नहीं डेवलप हो रहा था, वहां से मीन्स वहां पर कोई क्लॉट डेवलप होकर के आगे इम्बोलस के रूप में ऊपर तो नहीं चला गया। एथेरोस्क्लेरोसिस का जोन कई बार ब्रेन का लोकल ना होकर के, मैंने आपको बताया ना, ब्रेन के दूसरे पार्ट्स में होता है। तो जैसे मान लीजिए एथेरोस्क्लेरोसिस कैरोटिड आर्टरी में डेवलप हो रहा था, वहां पर कोई क्लॉट बना और वो कैरोटिड आर्टरी से ऊपर चला गया, तो ऐसे मामलों में हमें कैरोटिड आर्टरी की डॉपलर स्कैनिंग कराने की जरूरत होती है एथेरोस्क्लेरोसिस को रूल आउट करने की। तो इस तरीके से हम लोकेशन को पहले एक बार चेक करने की कोशिश करते हैं। पेशेंट का अभी हमारे पास TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK के मामले में वर्कअप करने का टाइम होता है, तो पहले ही हमने पेशेंट की कंडीशन को स्टेबल कर दिया, हमने तुरंत जो एंटीप्लेटलेट ड्रग्स थे वो शुरू कर दिए, उसके बाद हमने डिटेल वर्कअप करना शुरू कर दिया और इस दौरान हम लिपिड प्रोफाइल की भी टेस्टिंग कराएंगे। हम देखने की कोशिश करेंगे एथेरोस्क्लेरोसिस का कारण कितने समय से ये लिपिड प्रोफाइल डिरेंज रही है, क्या क्या उसमें समस्या रही है, उसके लेवल पर भी बात करेंगे। खैर अगर इस तरीके की चीजें नहीं हुई तो मैंने आपको बताया ना कि अगले 48 आवर्स के भीतर भीतर 25% तक रिस्क होता है बड़े लेवल का स्ट्रोक डेवलप होने का। कई बार ऐसा होता है पेशेंट अपनी कंडीशन के बारे में बता नहीं पाते हैं और तब आते हैं जब उनको मेजर स्ट्रोक हो चुका होता है। तो स्ट्रोक के मामलों में कई बार तो ऐसा होता है कि पेशेंट के पास इतना समय नहीं होता, TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK कुछ लकी लोगों में होता है, उसमें भी वो लकी लोग बहुत कम होते हैं जो डॉक्टर के पास जाते हैं, और उसमें भी कम ही लकी लोग होते हैं जो सही तरीके से अपना ट्रीटमेंट करा पाते हैं। लेकिन फिर भी TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK में हमें पेशेंट की कंडीशन को बचाने के चांसेस होते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है ऑन स्पॉट पेशेंट की कंडीशन खराब होना शुरू हो जाती है, जिसमें एक एक सेकंड की वैल्यू होती है। तो यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे major stroke transient ischemic attack के बाद यहाँ पर हम टीआईए के बाद स्ट्रोक के लेवल पर बात करेंगे। मैंने अभी आपको बताया कि स्ट्रोक की वजह से धीरू भाई अंबानी की मौत हुई थी, डेथ हुआ था। यहाँ पर sudden onset of neurological deficit होता है, क्यों? वैस्कुलर मैकेनिज्म की वजह से। वैस्कुलर मैकेनिज्म, कोई ब्लड वेसल्स में होने वाले चेंजेस। मैं आपको बता दूँ यहाँ पर जो हमसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अभी हम आगे आपके साथ डिस्कस करेंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के कई सारे टाइप्स होंगे। इसमें हमसे पूछा जाएगा किस वेसल में क्लॉट है, किस वेसल्स में कहां पर थ्रोम्बोसिस हुआ है और उसके कारण कौन सा रीजन प्रभावित हुआ है। तो कई बार होता है कि मान लीजिए हमारा मिड ब्रेन प्रभावित हुआ है, मिड ब्रेन के वहां के न्यूरॉन्स डैमेज हुए हैं, तो उसके जो सिम्टम्स आते हैं उसके लेवल पर बात हमें समझनी होगी, क्योंकि मिड ब्रेन की वेसल वहां पर प्रभावित हुई जिसके कारण वहां के न्यूरॉन्स प्रभावित हुए हैं। इसी तरीके से कई बार ऐसा होगा पॉन्स के रीजन को हमें रूल आउट करना होगा। सारी चीज़ों के बाद हमें यह देखना होगा पॉन्स के हिस्से में इस तरीके का कोई स्ट्रोक डेवलप हुआ है। कई बार होगा मेडुला के लेवल पर होगा, कई बार ऐसा होगा कि हमें उसके ऊपर के जो ब्रेन के लेवल होते हैं उसके लेवल पर भी बात हमें करनी होगी। तो इन सारी चीज़ों को समझने के लिए मैंने यहाँ पर एक मॉडल बनाने का प्रयास किया ताकि आपके साथ बेहतर तरीके से इसका डिस्कशन हो सके। आप यहां पर देखें, मैंने एक मॉडल बनाने की कोशिश की है जिसके माध्यम से हम इसको समझ सकेंगे। तो ये ब्रेन का एक मॉडल मैंने क्ले आर्ट के माध्यम से बनाने का प्रयास किया है। इसमें देखें ये हमारा कॉर्टिकल रीजन, कॉर्टिकल रीजन हमने दिखाने की कोशिश की है। इसके भीतर ये सब कॉर्टिकल रीजन है, सब कॉर्टिकल रीजन है और इसके पीछे हम कल्पना कर सकते हैं, यहां पर देख सकते हैं ये हमारा ब्रेन स्टेम का हिस्सा है। हम ब्रेन स्टेम के हिस्से को यहां पर जोड़ सकते हैं, देख लेते हैं। ये देखिए ब्रेन स्टेम का हिस्सा, ये है हमारा मिड ब्रेन। अगर ओवरऑल ब्रेन को समझना है तो इतना मुश्किल नहीं होता जितना NEUROANATOMY की रटी रटाई चीज़ों के लेवल पर हम डर जाते हैं। यहाँ पर देखिए हमारा मिड ब्रेन है, मिड ब्रेन है, थोड़ा नीचे कर देते हैं। यहाँ पर यह पॉन्स, उसके बाद मेडुला, मेडुला के साइड में अगर हम चाहें तो दोनों ही साइड में यहाँ पर हम लगा देते हैं सेरिबेलम। तो इस तरीके से हम पूरी की पूरी ओरिएंटेशन को समझ सकते हैं। ये देखिए ये एक अच्छा खासा से शेप यहाँ पर बना हुआ है। ये देखिए सेरिब्रम है, सेरिब्रम के भीतर यहाँ देखिए ये जो, अ, हमारा सब कॉर्टिकल रीजन है और उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बताया ना कि ये हमारा ब्रेन स्टेम का हिस्सा है। ब्रेन स्टेम के हिस्से को आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा ये सेरिबेलम है। अब यहाँ पर हुआ क्या, कहाँ पर स्ट्रोक डेवलप हुआ है, कौन सा रीजन प्रभावित हुआ है, उन सारी चीज़ों पर भी बात हमें करने का मौका मिलेगा। तो अगर देखें तो यहाँ ब्लड के सर्कुलेशन के पहले हमें जानकारी होना जरूरी है, जिसको हम अगले लेक्चर में आपके साथ डिस्कस करेंगे। ब्लड के सर्कुलेशन के बारे में जब पता होगा उसके बाद हम देखेंगे कि इस रीजन में कौन-कौन से सेंटर्स हमारे बॉडी के इंपॉर्टेंट सेंटर्स यहाँ पर पाए जाते हैं। जो सेंटर वहाँ पर प्रभावित होगा वैसा हमें क्लिनिकल एग्जामिनेशन के दौरान पता चल जाएगा। जैसे अगर मैं आपसे बात करूँ तो मैं आपको बता सकता हूँ ना कि मिड ब्रेन के लेवल पर कौन-कौन से क्रेनियल नर्व्स होते हैं और उन क्रेनियल नर्व्स का एग्जामिनेशन हमें करना जरूरी होता है। 3 एंड 4 मिड ब्रेन के लेवल पर, अगले 4 पोंटोमेडुलरी जंक्शन से निकल रहे होते हैं, जिसमें हम आपसे बात कर सकते हैं ना, यहाँ पाँच छः सात आठ, फाइव सिक्स सेवन एट, वो क्रेनियल नर्व्स पोंटोमेडुलरी जंक्शन से जो निकल रहे होते हैं उनके क्लिनिकल एग्जामिनेशन से हमें पता चल सकता है पॉन्स या उसके आसपास के हिस्से में कहीं ना कहीं कोई स्ट्रोक डेवलप हुआ। इसी तरीके से अगर हम मेडुला के रीजन में अगर हम बात करें तो क्रेनियल नर्व्स के एग्जामिनेशन के द्वारा हम कह सकते हैं ना, यहाँ पर हम बता सकते हैं ना कि यहाँ पर नाइन, टेन, इलेवन या क्रेनियल नर्व नंबर ट्वेल्व कौन सा प्रभावित हुआ, तो उसके एग्जामिनेशन के द्वारा हम इस रीजन को लोकलाइज कर सकते हैं ना। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसी आधार पर पूछा जाता है। यहाँ पर जो मैनिफेस्टेशन, मैनिफेस्टेशंस होते हैं इस वैस्कुलर कॉजेस की वजह से और उसका क्लिनिकल ओरिएंटेशन हमें अगर पता चल जाए तो बहुत बेहतर तरीके से हम समझ सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया ना कि NEUROANATOMY इतना मुश्किल नहीं है। अगर मैं इस चीज़ को आपके इस क्ले के मॉडल के माध्यम से बताने का प्रयास करूँ तो हमारे ब्रेन में सीधे तौर पर देखा जाए तो ये है हमारा सेरिबेलम, ये है हमारा ब्रेन का स्टेम, ब्रेन स्टेम, और इस ब्रेन स्टेम में अगर मैं इसको कहूँ, यहाँ पर इसको थोड़ा सा बनाए रखता हूँ, इसको चलिए चिपका हुआ है, इसको हम सेरिबेलम को हटा देते हैं। यहाँ पर अब हमारे पास ब्रेन स्टेम है। इस ब्रेन स्टेम के थोड़ा सा ऊपर अगर हम जाएंगे ना, इस ब्रेन स्टेम को अब मैं हटा देता हूँ, ब्रेन स्टेम को थोड़ा सा मैं हटा दूं तो यहाँ पर देखेंगे ये होता है थैलेमस का रीजन। आप देखें ये जो मिड ब्रेन से थोड़ा सा लेटरल ऊपर और लेटरल साइड में हमें थैलेमस दिख जाएगा। थैलेमस से थोड़ा सा और लेटरल जाएंगे ना, थैलेमस दिख गया, थैलेमस से थोड़ा सा और लेटरल जाएंगे तो इंटरनल कैप्सूल मिल जाएगा। इंटरनल कैप्सूल से थोड़ा सा और लेटरल जाएंगे ना तो हमें लेंटिफॉर्म न्यूक्लियस मिल जाएगा। मेरी बात समझ पा रहे हैं? बहुत आसान होता है यहां पर समझना। थैलेमस, फिर इंटरनल कैप्सूल और उससे थोड़ा सा लेटरली जाएंगे तो लेंटिफॉर्म न्यूक्लियाई हमारे पास मिल जाएंगे। तो बेसल गैंग्लिया के लेवल तक हम समझ सकते हैं यहाँ पर, तो बहुत मुश्किल नहीं है यहाँ पर इस तरीके के रीजन को ओरिएंट कर पाना। आगे चल करके हम इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इसी तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर भीतर की ओर जो सब कॉर्टिकल न्यूक्लियाई होते हैं वहां पर किसकी ब्लड सप्लाई मिल रही होती है और वहां के रीजन में अगर कोई चेंजेस अगर आ रहा है, स्ट्रोक वहां डेवलप हो रहा है, तो पेशेंट की कंडीशंस में क्या-क्या क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस हमें देखने को मिल सकता है, उस लेवल पर भी हम बात कर सकते हैं। वहीं पर हम देखेंगे एंटीरियर सेरेब्रल जो आर्टरी होती है जो इस रीजन में, यहाँ पर देखें इस ऊपरी हिस्से में और ये जो मीडियल जो आप जोन देख सकते हैं, इस लेवल पर एंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी का जो कनेक्शन होता है उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। अगर यहीं पर बात करें तो यहाँ मिडिल सेरेब्रल आर्टरी का हमें लोकेशन पता चलता है। ऐसे पीछे की ओर जब हम बात करते हैं तो इधर की ओर हमारे पास पीछे के सेरेब्रल, सेरेब्रम के लेवल पर पोस्टीरियर सेरेब्रल आर्टरी का हमें यहाँ कनेक्शन पता चलता है। तो हमें इस पूरी घटना को समझने के लिए, स्ट्रोक को समझने के लिए ज़रूरी है हमें उस पूरी की पूरी जो फिजियोलॉजी है, जो एनाटॉमी है, जो पूरी तरीके से हमारे मेडिसिन का जो नॉलेज है, उन सारी चीज़ों को एक साथ असेंबल्ड कर देंगे। जो क्रेनियल नर्व के एग्जामिनेशन होते हैं, जो ट्रैक्स का पाथवे होता है, जो हमारा पूरा का पूरा जो फिजियोलॉजी में हम न्यूरोलॉजी को पढ़ते हैं, सेरेबेलम को पढ़ते हैं, बेसल गैंग्लिया को पढ़ते हैं, इंटरनल कैप्सूल को पढ़ते हैं, थैलेमस को पढ़ते हैं, सेरेब्रल कार्टेक्स में जो होमोनिकुलस का जो ओरिएंटेशन देखते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हमें देखने को मिलेगा। यहीं पर हमें बात करने को मौका मिलेगा सर्कल ऑफ विलिस के बारे में। सर्कल ऑफ विलिस आप जानते हैं ना क्या होता है, उसको मैं एक बार जस्टिफाई कराने का, आपको फील कराने की कोशिश करूंगा। आखिर सर्कल ऑफ विलिस भगवान ने, नेचर ने, ऊपर वाले ने इतना बेहतर क्यों बनाने का प्रयास किया, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी हमारे पास जब पेशेंट आता है तो इतनी डिटेल लेवल पर वर्कअप करने का तुरंत मौका नहीं होता। हमें तुरंत नॉन कंट्रास्ट सीटी स्कैन करा करके पेशेंट को सबसे पहले ये देखना है कि इस्चीमिया है या फिर वहां पर हेमरेजिक कॉजेस हैं, तो उस लेवल पर हमें बात करनी होगी। तो मैंने आपको बताया ना कि पेशेंट कोई आ रहा है तो सबसे पहले तो न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट के साथ आएगा, वेस्कुलर मैकेनिज्म वहां पर इन्वॉल्व है। मैंने पूरी पूरी ब्रेन का हिस्सा आपको इसीलिए दर्शाया है। यहाँ स्ट्रोक है या TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK है, उसके लेवल पर बात करनी होगी। मैंने कहा ना पेशेंट को तुरंत अलर्ट होना चाहिए, अगर इसमें से कोई भी घटना देखने को मिलती है तो पेशेंट को तुरंत अलर्ट होना बहुत ज़रूरी है। और जो वो डॉक्टर के पास आते हैं, हमारे पास पेशेंट पहुंचते हैं, एज ए डॉक्टर हमें ए बी सी मैकेनिज्म तुरंत शुरू कर देना है। एयरवे, ब्रीदिंग और सर्कुलेशन को हमें मेंटेन करते हुए, ग्लूकोज के लेवल को चेक करते हुए पेशेंट को तुरंत नॉन कंट्रास्ट सीटी स्कैन कराना बेहद ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पर देखेंगे हम यहाँ पर किस तरीके से नॉन कंट्रास्ट सीटी स्कैन करा करके हम ये जानने की कोशिश करेंगे कोई हेमरेजिक कॉज तो नहीं। अगर हेमरेजेस नहीं हुए हैं तुरंत हमें थ्रोम्बोलिसिस कराना है, क्योंकि हमारे पास टाइम, जो ही पेशेंट ने कहा कि मुझे पहली बार सिम्टम तब ऑब्जर्व हुआ था, उस समय से 4.5 आवर्स का हमारे पास टाइम होता, उसमें हर एक सेकंड की वैल्यू होती है। तो देखें हमने क्या किया, एयरवे, ब्रीदिंग, सर्कुलेशन को इंश्योर करने के तुरंत बाद ब्रेन की इमेजिंग कराई। इमेजिंग कराते समय हमने क्या देखा, यहाँ पर देखें हमने तुरंत नॉन कंट्रास्ट सीटी, चूंकि इंडियन सिनेरियो में हमारे पास तुरंत अगर देखा जाए तो नॉन कंट्रास्ट सीटी का ही अवेलेबिलिटी होती है। इस्चीमिया है ये तुरंत कंफर्म हो जाता है, या फिर 15% मामलों जो हेमरेजिक होते हैं तो उनके बारे में तुरंत पता चल जाता है। अगर इस्चीमिया है, इस्चीमिया क्यों है, वो थ्रोम्बस की वजह से है चाहे एम्बोलाई की वजह से। मैंने आपसे कहा ना थ्रोम्बस की वजह से होता है तो वो धीरे धीरे प्रोग्रेस करता है। अगर एम्बोलाई की वजह से हुआ, कहीं और का थ्रोम्बाई अगर आकर के ब्रेन के सर्कुलेशन में पहुंच गया है, कहीं और का कार्डियक ओरिजिन का, कैरोटिड आर्टरी के ओरिजिन का, अगर कहीं और का अगर है वो ब्रेन तक पहुंच गया है, तो ऐसे मामलों में पेशेंट की कंडीशन रैपिड ऑनसेट उसका प्रेजेंटेशन होगा। तो यहां पर देखिए रिलेटिवली फास्ट प्रेजेंटेशन एम्बोलाई का होता है। लैकुनर इन्फार्क्ट की घटनाएं भी हो सकती है, लेकिन थ्रोम्बोसिस और एम्बोलाई यही दो बड़े कारण होते हैं। इसमें Ischemic stroke जो 85% मामलों में हो सकता है, हो सकता है पेशेंट ज्यादा बेहतर नॉलेज वाले रहे हों, उन्हें बी फास्ट के बारे में पता हो तो वो TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK वाले भी हो सकते हैं, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अगर Ischemic stroke है, बड़े लेवल पर है, तो हमने ब्रेन इमेजिंग करा दिया। कई बार जो फॉरेन कंट्रीज होती हैं वहां पर तो और भी बेहतर सुविधाएं होती हैं, तो वो तुरंत उस क्लॉट के लोकेशन को भी लोकलाइज कर लेते हैं, कहां पर वो जा करके स्ट्रोक का प्रॉपर रीजन क्या है वहां तक लोकलाइज कर सकते हैं। तो जब स्मॉल इन्फैक्ट हो, इन्फार्क्ट अगर डेवलप होता है तो फॉरेन कंट्रीज में, हालांकि इंडिया में बड़े सेंटर्स पर ही इसकी अवेलेबिलिटी हो पाती है, सीटी एंजियोग्राफी या एमआर एंजियोग्राफी या फिर डिफ्यूजन वेटेड एमआरआई कराने की सुविधाएं कुछ ही जगहों पर होती है। फॉरेन में बड़े सेंटर्स पर यह अवेलेबिलिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि डिफ्यूजन वेटेड एमआरआई जो भारत में तो पॉसिबल बहुत मुश्किल से हो सकता है, क्योंकि बहुत सेंसिटिव है। Even a minute after onset हम तुरंत लोकलाइज कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, लेकिन इतना तो हमारे पास सुविधाएं नहीं है भारत में। लेकिन हम ये तो देख ही सकते हैं सीटी एंजियोग्राफी या एमआर एंजियोग्राफी ये नहीं है तो भी हमें ब्रेन की इमेजिंग करा करके नॉन कंट्रास्ट सीटी स्कैन करा करके तुरंत Ischemic stroke को इंश्योर करना है और उसके बाद थ्रोम्बोलिसिस कराना है। थ्रोम्बोलिसिस कराने के दौरान थ्रोम्बोलिसिस कराना है या थ्रोम्बेक्टोमी कराना है, इसको हमारे पास यही दो ऑप्शन होते हैं। जबकि अगर हेमरेजेस की वजह से हुआ है तो हम पेशेंट के बीपी को कम करने का प्रयास करते हैं। क्यों? यहां पर देखना होगा, यहीं पर मैनेजमेंट का अगले लेवल पर हमें आना है। हमने आपको बताया ना, हमारे पास अब पेशेंट की कंडीशन पता चल चुकी है, वो एम्बोलाई की वजह से या इस्चेमिक कारण है या फिर हेमरेजिक कारण है। अगर हेमरेजेस हैं तो आपको पता है ब्लड वेसल्स फटी हुई हैं, ब्लड वेसल्स वहां पर वो वहां पर रप्चर हो गई हैं, तो हम वहां पर रिलेटिवली बीपी को 140 से नीचे रखने का प्रयास करते हैं। क्यों? क्योंकि 140 से नीचे रहेगा तो ब्लीडिंग का जो ब्लीडिंग जो बहुत फास्ट हो रही थी, आप समझ सकते हैं ना, ब्लीडिंग जो बहुत फास्ट हो रहा था उसको हम थोड़ा स्लो डाउन कर सकते हैं। तो जब अगर वहां पर ब्लड प्रेशर हाई रहेगा तो ज्यादा से ज्यादा हेमरेजेस और ज्यादा हो जाएंगे और कंडीशन और ज्यादा बिगड़ सकती है। तो हमें पेशेंट के हेमरेजिक कॉजेज में बीपी को थोड़ा सा कम रखना होता है। बीपी कम रखने के लिए कौन सी हमारे पास मेडिसिन उस समय इमरजेंसी में होनी चाहिए, वो अभी हम थोड़ी देर में आपके साथ डिस्कस करेंगे, हम उस पर बात करेंगे। और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का पॉइंट बनता है। सेरेब्रल हेमरेजेस में हमें लोअरिंग करने के लिए, बीपी को कम करने के लिए कौन सी मेडिसिन होती है, वो क्वेश्चन सबसे पूछा जाता है, हम उस पर बात करेंगे। और इसके अलावा अगर मान लीजिए हमारे पास Ischemic stroke का कारण पता चल गया, तो ध्यान रहे ये 85% मामलों में यही होता है और ऐसे मामलों में थ्रोम्बोलिसिस ही हमें कराना है। लेकिन कई बार ऐसा होता है थ्रोम्बोलिसिस में डिले हो रहा होता है। थ्रोम्बोलिसिस में अगर डिले हो रहा है तो पेशेंट के बीपी को यहां पर हायर साइड में रखने का कोशिश करते हैं। हायर साइड में ऐसा क्यों? क्योंकि यहां पर जो है पेशेंट की कंडीशंस आप समझ सकते हैं। अगर इसको इमेज के द्वारा बना करके देखने की कोशिश करें तो दोनों के बीच के डिफरेंसेस को हम समझ पाएंगे। यहां पर देखिए एक जगह ब्लड वेसल्स नैरो हो गई हैं, आप कल्पना करें एक जगह ब्लड वेसल्स अगर नैरो हो गई हैं तो उसकी वजह से नेचुरली परफ्यूजन में दिक्कत हो रही है, सेलुलर परफ्यूजन में समस्या आ रही है। आप देखें ये नैरो हो गया है या फिर पूरी तरीके से खत्म हो गया है। तो हमारी कोशिश होगी यहाँ पर हाई प्रेशर से ब्लड सर्कुलेशन को जितना भी संभव हो सका है उसको मेंटेन किया जाए, ऐसी कोशिश हम करेंगे। इसका मतलब यह है कि इस्चेमिक कॉजेज में हम हाई ब्लड प्रेशर इंश्योर करना चाहते हैं, हालांकि उसमें भी बहुत ही ज्यादा हाई नहीं, जितना मन में आए उतना नहीं, हम बीपी को 220/110 mmHg या उससे कम ही हम रखने का प्रयास करते हैं। कोशिश रहती है कि 200 या उससे अबव ही रहे, लेकिन इससे कम कम रहे। यहां पर कोशिश ये रहती है बीपी थोड़ा हायर साइड में रहे। जबकि इसके पैरेलल अगर दूसरे कॉजेस के बारे में जब हमने बात किया, जैसे मान लीजिए यहां पर हेमरेज हो गया, हेमरेजेस की वजह से यहां से ब्लड लीक कर सकता है। अगर आपने यहां पर ब्लड प्रेशर हाई रखा तो जाहिर सी बात है मुश्किल होने वाली है, यहां से ब्लीडिंग हो सकता है और इस वजह से बीपी को हमें 140/90 या उससे कम ही रखने की कोशिश करनी है। तो यहां पर बीपी को हमें बढ़ाना नहीं है, वरना कंडीशन और बिगड़ सकती है। ध्यान रहे जब कभी भी हमें थ्रोम्बोसिस की कोशिश करनी है तो उससे पहले हमें देखना है कि बीपी थोड़ा सा हायर रेंज में रहे, लेकिन इससे ऊपर ना जाने पाए। अब यहां पर देखा हमने कि पेशेंट की परफ्यूजन हमें मेंटेन करने के लिए इस्चीमिया वाले रीजन में थोड़ा सा हायर साइड पर ही हम ब्लड प्रेशर को मेंटेन किए हुए। इसके बाद अगर हमें पता है कि पेशेंट को अभी हम थ्रोम्बोलाइज करने वाले हैं, तो अगर थ्रोम्बोलाइसिस की वहां पर अवेलेबिलिटी है तो ऐसे मामलों में हम पेशेंट के ब्लड प्रेशर को थोड़ा सा लो करेंगे और पेशेंट के ब्लड प्रेशर को अब 180 बाई 100 के आसपास रखने की कोशिश करेंगे। तो जब हम थ्रोम्बोसिस के लिए करने के लिए जाएंगे, जब हम उसको थ्रोम्बोलिसिस के लेवल पर तैयार करते हैं तो ऐसे मामलों में हमें बीपी को थोड़ा सा और लो रेंज में लेकर के जाने की जरूरत होती है और अब हम 180 बाई 100 या 90 के आसपास इसको रखने की कोशिश करते हैं। तो पेशेंट का बीपी अभी भी थोड़ा सा हाई रखना है, लेकिन यहां पर उतना ज्यादा नहीं करना है। तो अगर यहां पर कहा जाए पहले की तुलना में, तो पहले कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि यहां पर ब्लड प्रेशर 110 से लेकर के 120 तक रखते हैं, यहां पर 110 डायस्टोलिक 110 से 120 तक, जबकि यहां पर जो ब्लड प्रेशर हम रखते हैं वो 100 से 110 डायस्टोलिक हम रखने का प्रयास करते हैं। कुल मिलाकर के कहने का मतलब यह है कि अगर थ्रोम्बोलिसिस करना है तो रिलेटिवली थोड़ा सा कम ब्लड प्रेशर रहेगा और अगर थ्रोम्बोलिसिस नहीं हो पा रहा है तो उसमें ब्लड प्रेशर थोड़ा सा हायर साइड में ही हमें रखना है। कारण क्या है, हमने आपको बताया, सेलुलर परफ्यूजन जितना मेंटेन हो सके उतना बनाए रखना है। खैर, एक बार हमने जब कोशिश कर लिया थ्रोम्बोलिसिस कराने के लिए, तो यहां पर टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर की इस्तेमाल किया जाता है। क्लॉट को घुलाने के लिए टीपीए का इस्तेमाल किया जाता है। क्या कौन सा टीपीए हम इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में अभी हम आपके साथ बात करेंगे और डिटेल में डिस्कस करेंगे। जैसे मान लीजिए एल्टेप्लेज का हम इस्तेमाल करते हैं, तो यहां पर हमने थ्रोम्बेक्टोमी या थ्रोम्बोलिसिस करा दिया और उसके बाद जब एक बार क्लॉट हमने डिसॉल्व कर दिया तब हम उसके कारणों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो यहां एक बात समझ में आए कि जब इस्चेमिक कॉजेज की वजह से जो बड़े कारण होते उसमें हम परमिसिव हाइपरटेंशन चाहते हैं, हम कोशिश करते हैं थोड़ा सा हायर साइड में रहें। जब थ्रोम्बोलिसिस करने का एकदम कोशिश जब वहां पर जो हमारे लिए होता है वहां पर थ्रोम्बोलिसिस के दौरान हम 180 बाई 110, मतलब आप हायर साइड में तब भी रहते हैं, रिलेटिवली आप थोड़ा कम ब्लड प्रेशर उस समय रखते हैं। थ्रोम्बोलिसिस के बाद हमें अब डिटेल में वर्कअप करना होता है, हमें जानना होता है क्या क्या कारण हो सकता है जो इस तरीके के थ्रोम्बस के लिए रिस्पॉन्सिबल रहा या इस तरीके की एम्बोलाई के डेवलप के लिए होने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहा। मैंने आपको कहा इस्चीमिया के दो ही कारण हो सकते हैं, थ्रोम्बस या एम्बोलाई की वजह से। तो थ्रोम्बस अगर डेवलप हुआ है या फिर एम्बोलाई डेवलप हुआ तो अब हमें वर्कअप करने का चांस मिल गया है। हमें देखना होगा अगर हमारे पास अवेलेबिलिटी है वहां के सेंटर पर तो हम एमआर एंजियोग्राफी, सीटी एंजियोग्राफी करके हम उस पूरे के पूरे ब्लड वेसल्स तक ट्रेस कर सकते हैं। इसके अलावा हम ये भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कर सकते हैं कि जो प्राइमरी ओरिजिन है एम्बोलाई का, आप समझ सकते हैं एम्बोलाई कहीं और से डेवलप होकर के वहां तक पहुंचा है, तो एम्बोलाई का जो प्राइमरी ओरिजिन है उसके बारे में हम पता करने के लिए और ज्यादा हम वर्कअप कर सकते हैं। तो यहां पर देखें हमारे पास एट्रियल फिब्रिलेशन के मामले करीब 70% होते हैं जो एम्बोलाई की वजह बनते हैं। तो 17% मामलों में ये हैरिसन ने ऐसा मेंशन किया। ऐसे कैरोटिड आर्टरी के लेवल पर, कैरोटिड डिजीजेस के लेवल पर वहां कोई एथेरोस्क्लेरोसिस के बाद क्लॉट बना जो एम्बोलाई के रूप में वहां पर पहुंच गया। इसी तरीके से 64% ऐसे मामले होते हैं जहां पर हमें बहुत सारे कारण मिलते हैं जो इस तरीके की वजह बनते हैं। तो स्ट्रोक के इतने सारे कारण हमारे पास हो गए जो इस्चेमिक कॉजेस थे। तो इस्चीमिया के दो कारण, इस्चीमिया के दो कारण, या तो थ्रोम्बस या फिर इम्बोलाई। तो उन दोनों का हमने डिटेल वर्कअप कर लिया, उसका लोकेशन हमने पता करने की कोशिश की, किस कहां पर वो ब्रेन के किस हिस्से में जा करके फंसा पड़ा हुआ है वो हमने पता कर लिया, और उसका प्राइमरी ओरिजिन क्या है, वो वहीं पर थ्रोम्बस डेवलप हो रहा था या थ्रोम्बस कहीं और डेवलप होकर के वहां तक पहुंच करके चला गया है। मेरी बात समझ रहे? तो मैंने आपसे कहा कैरोटिड आर्टरी से वो पहुंच करके जा सकता है, थ्रोम्बस यहाँ बना घूमते टहलते चला गया। अगर हो सकता है थ्रोम्बस यहाँ बना घूमते टहलते वहां तक चला गया, हो सकता है थ्रोम्बस वहीं बना हो। तो इस तरीके से हमें थ्रोम्बस, थ्रोम्बोटिक या फिर इम्बोलिक जो दो कारण होते हैं उनके लेवल पर हमें वर्कअप करके पता करना होता है। इस दौरान हम क्लिनिकल एग्जामिनेशन भी कर सकते हैं, हम देख सकते हैं क्रेनियल नर्व का एग्जामिनेशन, पेरिफेरल नर्व्स का एग्जामिनेशन, हम असेंडिंग पाथवे का एग्जामिनेशन कर सकते हैं, डिसेंडिंग पाथवे का एग्जामिनेशन कर सकते हैं, और इस तरीके से पूरे के पूरे ह्यूमन बॉडी में जो न्यूरॉन्स का जो कनेक्शंस हैं उसके बारे में एक अनुमान बनाने का प्रयास कर सकते हैं। खैर ये सारी चीज़ें अभी हम अब कर सकते हैं। पहले तो हमें थ्रोम्बोलिसिस करना है या नहीं करना उसके लेवल पर। अगर हम बात करें कि यहाँ पर अगर मान लीजिए हेमरेजेस की वजह से हुआ है तो वहाँ पर हमें बीपी को कम रखना है, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया बीपी अगर ज़्यादा रहा तो और ज़्यादा हेमरेजेस का जो साइड इफेक्ट्स या उसके जो कंसिक्वेंसेज होते हैं वो और बुरे हो सकते हैं। खैर जब एक बार बीपी लो कर दिया तो उसके बाद हम स्टैब्लिश कर सकते हैं उस कॉज को। कई बार ऐसा होता है कि वहां पर एन्यूरिज्मल सब एरेक्नॉइड हेमरेजेस वहां पर होता है, एन्यूरिज्म की वजह से हो सकता है, कई बार हाइपरटेंशन की वजह से हो सकता है, कई बार कुछ और कारण होते हैं जिनके बारे में हमें वर्कअप करना होता है। तो अगर एन्यूरिज्म की वजह से हुआ है तो एन्यूरिज्म को बंद करने का हमारे पास क्लॉट एक मीन्स क्लिप लगा देते हैं, उसके द्वारा वो बंद हो जाता है। अगर वो इंट्रा पैरेन्काइमल अगर हेमरेजेस हैं तो वहाँ सर्जरी करके उस रीजन को हमें वहाँ पर इस्टेब्लिश करने की जरूरत होती है। बहुत सारे और भी कारण होते हैं, जो कारण हो हेमरेजेस के उसको उसके आधार पर हमें यहाँ पर काम करने की फर्दर ज़रूरत पड़ती है। तो इस तरीके से हमने समझ लिया क्या क्या कारण यहाँ पर हो सकते हैं। अभी हमने आपको बताया कि जब कभी भी हमारे पास इस्चेमिक कॉजेज होते हैं तो उस दौरान हम बीपी को हायर साइड पर मेंटेन रखने की कोशिश करते हैं, 220 बाई 110 या उसके आसपास रखने की कोशिश करते हैं। मैंने भी आपको बताया ऐसा क्यों करते हैं। तो इस चीज को अगर हमें समझना है तो इसके मामले को जानने के लिए हमें सेलुलर परफ्यूजन के बारे में सोचना होगा। हम जानते हैं जो हमारा ब्रेन होता है ये क्लोज्ड कंपार्टमेंट के भीतर एक रखा हुआ पार्ट है। आप जानते हैं ये हमारे जो हमारा क्रेनियम है उसके भीतर जो हमारे ब्रेन के पार्ट हैं वो एक हार्ड कवरिंग के भीतर पाए जाते हैं, और इसके भीतर या तो ये पैरेन्काइमा होती है, आप समझ सकते हैं ना, ये जो ब्रेन के पैरेन्काइमल जो टिश्यू होते हैं उन वो होते हैं, या फिर यहाँ पर कुछ ब्लड वेसल्स होते हैं, ब्लड वेसल्स होते हैं, आप जानते हैं ब्लड वेसल्स होते हैं, और इसके अलावा यहाँ पर थोड़ा बहुत फ्लूइड का भी आप अनुमान लगा सकते हैं। अगर यहाँ पर देखें ये पूरी की पूरी जो बाउंड्री है ये बहुत फिक्स है, हमारे पास यहाँ पर इससे ज्यादा बढ़ने का कोई चांस नहीं है। आप समझ सकते हैं ना, हम इस कैविटी को क्रॉस नहीं कर सकते, इतना हार्ड ये हमारा ब्रेन है कि हम इसको इससे बियॉन्ड नहीं जा सकते हैं। तो अगर मान लीजिए ये तीन चीजों से मिलकर के बना हुआ है, चाहे एक्स्ट्रा सेलुलर कंपार्टमेंट हो, चाहे ब्लड हो, या फिर हमारे जो न्यूरॉन्स हैं, यही तीन चीजें हैं। अगर मान लीजिए ब्लड कम हो रहा है, ब्लड कम हो रहा है, अगर मान लीजिए कुछ भी, अगर मान लीजिए यहाँ पर हम दूसरे तरीके से कह सकते हैं, यहाँ हेमरेजेस अगर हो रहे हैं, हेमरेजेस की वजह से यहाँ पर देखिए एडिमा अगर हो रहा है, एडिमा अगर हो रहा है तो सिंपल सी बात यह है कि अब इसको सिकुड़ना पड़ेगा। ये जो हमारे क्रैनियल जो न्यूरॉन्स होते हैं इनकी जगह अब कम हो जाएगी, आप समझ सकते हैं ना, क्योंकि ये जब फैल रहा है, जब ब्लड वेसल्स रप्चर हो गई, उसके बाद यहाँ का जो जगह है उसमें जब ब्लड एडिमा ज्यादा होने लगा तो आसपास के न्यूरॉन्स पर दबाव पड़ता है, दबाव पड़ने की वजह से न्यूरॉन्स डैमेज हो सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको कहा एक तो रास्ता नैरो हो गया है, दूसरा यह एडिमा ना होने पाए। अगर एडिमा नहीं हो रहा है और रास्ता नैरो है तो हमें हाई प्रेशर रखते हुए आगे ब्लड वेसल्स से सर्कुलेशन मेंटेन कराने की कोशिश करनी है, और इस दौरान यह भी कोशिश रखनी कि आगे के न्यूरॉन्स प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स पा सके, वहां परफ्यूजन बेहतर तरीके से हो सके। इसीलिए हम यहाँ पर हायर साइड में, लेकिन इतना भी ज्यादा नहीं, टू ट्वेंटी ऑब्लिक वन हंड्रेड उसके आसपास रखते हैं या उससे कम ही रखते हैं Ischemic stroke के मामले में। हम जानते हैं cerebral perfusion pressure mean arterial pressure minus intracranial pressure, इनके बीच के डिफरेंसेस के बराबर होता है। तो सेरेब्रल परफ्यूजन की बात अगर हम कर रहे हैं तो मीन आर्टेरियल प्रेशर ये 75, आमतौर पर 93 से 100 के आसपास होता है, 75 या उससे ज्यादा तो होता ही होता है। ये चीज हमारी जानकारी में है ना, हमारी जानकारी में है कि ये 75 से ज्यादा होता है, याद है ना, 93 100 के आसपास हम फिजियोलॉजी में कैलकुलेट करते हैं। इंट्राक्रेनियल प्रेशर ये 5 या उससे कम ही होता है, लेकिन ओवरऑल अगर हम कहें तो मीन आर्टेरियल प्रेशर नॉर्मली 100 के आसपास होता है। ओवरऑल ये डिफरेंसेस 70 के आसपास होते हैं। लेकिन अगर एडिमा हो गया तो इंट्राक्रेनियल प्रेशर 5 से हो सकता है 30 तक राइज कर जाए। अगर एडिमा यहां पर डेवलप हो रहा है तो इसके कारण इंट्राक्रेनियल प्रेशर जो 5 या उससे कम होना चाहिए ये बढ़ करके ये 30 या उसके आसपास हो गया। और कल्पना करें कि जो हमारा मीन आर्टेरियल प्रेशर अगर उतना ही हमने मेंटेन रखा 75 के आसपास, तो आप कह सकते हैं ना सेरेब्रल परफ्यूजन प्रेशर अब 35 हो गया, जो पहले 70 के आसपास था वो अब घट करके 35 के आसपास हो गया। इसके कारण आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर सेरेब्रल परफ्यूजन प्रेशर कम हो जाने की वजह से सेल्स के पास न्यूट्रिएंट्स कम पहुंच पाएंगे। इसके कारण यहाँ पर सेल्स को न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेगा, सेल्स डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। इसी वजह से हमें थोड़ा सा हायर साइड पर रखने की जरूरत होती है। लेकिन अगर हम थ्रोम्बोलिसिस कराना चाहते हैं, जो अगले पॉइंट पर हमने मेंशन किया है कि अगर हम थ्रोम्बोलिसिस कराना चाहते हैं तो ब्लड प्रेशर उस दौरान हम 185 ऑब्लिक 100 या 110 के आसपास हम रखने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं ना 185 ऑब्लिक 100 110 ये हायर साइड होता है, उससे कम ही रखना होता है। और इससे ऊपर अगर ब्लड है, ब्लड प्रेशर इससे ज्यादा है, तो कम से कम हम इस रेंज में आने की कोशिश करते हैं। इतना ही नहीं, हेमरेजिक रीजन में तो हमें 140 ऑब्लिक 90 या उससे नीचे रहने की जरूरत होती। तो ऐसे मामलों में जब हमें एक कट ऑफ वैल्यू से नीचे ब्लड प्रेशर को रखने की जरूरत होती तो ऐसे मामलों में हम कुछ खास एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स देते हैं। खासतौर पर इसमें नाइट्रो से रिलेटेड कोई भी एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स नहीं देनी है। इमरजेंसी सिचुएशन है लेकिन हम नाइट्रो टर्म से रिलेटेड कोई भी हाइपर एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स यहां पर नहीं देंगे। यहां पर देखिए ब्लड प्रेशर हाई है तो हम लेबेटालॉल दे सकते हैं, निकार्डिपिन दे सकते हैं, क्लेविडिपिन दे सकते हैं, लेकिन इसके अलावा बाकी सारे ड्रग्स हमें नहीं ट्राई करना है। खासतौर पर उन ड्रग्स पर तो बिल्कुल बात नहीं करनी है जो नाइट्रो के टर्म से होते हैं, तो उन्हें हमें नहीं देना होता है। इसमें देखें नाइट्रोग्लिसरीन हो गया या नाइट्रोप्रोसाइड हो गया, उन्हें नहीं देना है। क्यों? क्योंकि ये इंट्राक्रैनियल प्रेशर को बढ़ा देते हैं। इसके अलावा हमने आपको बताया कि ब्लड प्रेशर को हमने एक कट ऑफ वैल्यू तक मेंटेन किया हुआ है। वो वैल्यू थ्रोम्बोसिस में थ्रोम्बोटिक, अगर थ्रोम्बोटिक कॉजेज ऑफ स्ट्रोक अगर है, आप समझ सकते हैं इस्चेमिक कॉजेज, सीधे तौर पर कहें इस्चेमिक कॉजेज है जहां पर हमें थ्रोम्बोलिसिस कराना है तो वहां पर 180 बाई 110 तक ले जाना है। लेकिन अगर हेमरेजिक है तो 140 बाई 90 या उससे कम ही रखना है, जिसके लिए हम एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स शुरू कर चुके हैं। अगर इसके बाद हमारा जो फर्दर मैनेजमेंट की बात करनी है, बीपी थोड़ा सा हमने लोअर साइड पर रखे हुए हैं और उसके बाद हम थ्रोम्बोलिसिस कराते हैं। थ्रोम्बोलिसिस कराते समय हम क्या करते हैं, थ्रोम्बोलिटिक ड्रग्स देते हैं जिसमें एल्टेप्लेज, और एल्टेप्लेज देने का बेहतर रिस्पॉन्स हमें 4.5 आवर्स के पहले पहले मिलता है। ये है क्या? टीपीए है, टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर है। इसका मायने क्या होता है उसके बारे में अभी हम आपके साथ यहां पर इमेज में दर्शाएंगे। यहां पर हम देख सकते हैं टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर के रोल को। टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर हमारी बॉडी में naturally tissue plasminogen activator release होते रहते हैं जो प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में बदलते रहते हैं। एक्चुअल में हमारी बॉडी टोटल इक्विलिब्रियम का खेल है। हम जब कभी भी किसी एक्शन को करना चाहते हैं तो वो प्रॉपर रिफाइनमेंट में होता रहे तो इसका अपोजिट एक्शन भी होता रहता है। कहीं पर भी बेहतर रिजल्ट्स जब हमें तभी मिलते हैं जब हम एक्शन और उसको रेगुलेट करने वाली चीजों के बारे में भी देखते हैं। यहां पर भी देखेंगे हमारी बॉडी में थ्रोम्बस अगर कहीं बना हुआ है, कहीं बेहतर तरीके से थ्रोम्बस डेवलप हो पाया या नहीं हो पाया, या अगर बिना मतलब के अगर थ्रोम्बस डेवलप हुआ तो उसको हटाने के लिए टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में बदलते हैं और वो फाइब्रिन को फर्दर डिग्रेड करता रहता है। इस चीज को यहां पर देखा जा सकता है। एंडोथेलियम की दीवारें टिश्यू प्लाज्मिनोजन को एक्टिव रिलीज करती हैं और उसके बाद ये टीपीए प्लाज्मिनोजन को प्लाज्मिन में बदलता है और ये प्लाज्मिनोजन जब प्लाज्मिन में बदल जाता है तो उसके बाद ये फाइब्रिन को तोड़ता रहता है। तो यहां पर देखिए ये फाइब्रिन को डिग्रेड करता रहता है। तो इस तरीके से फाइब्रिन के डिग्रेडेटरी जो प्रोडक्ट्स हैं उनके बारे में हम यहां पर देख सकते हैं। तो हम ऐसा ही सिंथेटिक एक अपने लेवल पर थ्रोम्बोलिटिक ड्रग्स डेवलप कर दिए जिसमें एल्टेप्लेज, जिसे हमें 4.5 आवर्स के भीतर भीतर देना होता है। ये टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर है। मैंने आपको बता रखा है ये सारी की सारी घटनाएं अगर एक बेसिक फैक्ट्स हमें पता चल जाए किस तरीके से एथेरोस्क्लेरोसिस होती है, एथेरोस्क्लेरोसिस के बाद कैसे वहां पर जाकर के प्लेटलेट्स डिपॉजिट होते हैं, प्लेटलेट्स के ऊपर फाइब्रिन कैसे जाकर के डिपॉजिट होता है, वो सारी घटनाएं अगर एक बार रिकॉल हो जाएं, किस तरीके से हेमोस्टेसिस की प्रोसेस होती है, वो चीजें जो हम पैथोलॉजी में पढ़ते हैं, पैथोलॉजी में उन सारी चीजों का जो रोल होता है, और उसके बाद इसको फार्मा से कोरिलेट कर दें, इतना ही नहीं, हम यहाँ पर एथेरोस्क्लेरोसिस की जो बेसिक समझ है उसको अगर देख लें तो हम कई सारे जगहों पर टीपीए के इस्तेमाल किए जाने के उम्मीदों के बारे में बात कर सकते हैं। जैसे अभी यहाँ पर दर्शाया गया है टीपीए का रोल, एल्टेप्लेज का रोल हम और कहाँ देख सकते हैं, एक्यूट एमआई के मामले में, डीप वेन थ्रोम्बोसिस के मामलों में, पल्मोनरी एम्बोलाई के मामलों में, या फिर कोई सेंट्रल कैथेटर से कोई क्लॉट है उसको क्लियर करना है, क्लॉगिंग ऑफ सेंट्रल कैथेटर, ऐसे मामलों में भी टीपीए का रोल देखा जा सकता है। खैर, हमने थ्रोम्बोलिसिस करा दिया। अब इसके बाद क्या हमें देखना होगा, सीटी एंजियोग्राफी करके उस लोकेशन को जानने की कोशिश करनी होगी जहां पर थ्रोम्बस डेवलप हुआ है। सीटी एंजियोग्राफी अगर अवेलेबल है तो हम उस लेवल को जानने की कोशिश करेंगे। खैर, कई बार हम क्लिनिकल एग्जामिनेशन करके हम उस रीजन को लोकलाइज करने का प्रयास करते हैं। उस तरीके से कैसे हम वहां तक पहुंच पाएंगे, क्लिनिकल एग्जामिनेशन के द्वारा कैसे हम उस रीजन को इंश्योर कर पाएंगे, इसको जानने के लिए हम cranial nerve examination, peripheral nerves के जो एग्जामिनेशन होते हैं, असेंडिंग पाथवे को कैसे हम ट्रेस करते हैं, डिसेंडिंग पाथवे के क्या क्या हमारे क्लिनिकल एग्जामिनेशन होते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हमें बात करना होगा, तब हम उस रीजन को लोकलाइज कर पाएंगे। हम इसके लिए मैंने आपको बताया ना कि हम पूरा पूरा एक क्ले का एक मॉडल आपके सामने रखने की कोशिश की है, जिसको मिला करके उस सारी चीज़ों को एक बार सिंप्लीफाई करने की कोशिश करेंगे, जिसमें हम दिखाएंगे फेस है, ये पूरा पूरा सेरिब्रम है, ये देखिए ब्रेन स्टेम है, ब्रेन स्टेम के ये तीनों ही जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उन सारी चीज़ों को मिलाते हुए इस पूरे इमेज को आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। तो ब्लड के सर्कुलेशन को अगर हमें समझना है तो ये सारी चीज़ें हमें इंश्योर करनी होगी। तो देखें सीटी एंजियोग्राफी, इतना ही नहीं सीटी परफ्यूजन स्टडी करके हम उस एरिया को देखने की कोशिश करते हैं, उस वेसल को देखने की कोशिश करते हैं जहां पर स्ट्रोक डेवलप हुआ है। और कई बार ऐसा होता है कि प्रॉक्सिमल आर्टरी इन्वॉल्व हो जाती है। आपको पता होगा एथेरोस्क्लेरोसिस की घटनाएं जो होती हैं बड़े वेसल्स में ज़्यादा बेहतर, मीन्स उसका लोकेशंस एक तरीके से देखने को मिल जाता है। जैसे एब्डोमिनल एआर्टा में कई बार डेवलप हो जाती है, कैरोटिड आर्टरी में डेवलप हो जाती है। मैंने आपको बताया ना, इसी तरीके से अगर मान लीजिए हमारे जो हमारे ब्रेन के जो सर्कुलेशन है, हमारे ब्रेन के सर्कुलेशन में अगर वो प्रॉक्सिमल आर्टरी के लेवल पर अगर डेवलप हो गई तो आप समझ सकते हैं, आप कल्पना करें कि अगर ये नीचे से जो वर्टिब्रल आर्टरी आ रही है, ये सारी चीजें अभी हम डिस्कस करेंगे, हम नेक्स्ट लेवल में आपसे ये बात करेंगे क्यों हम पढ़ते हैं सर्कल ऑफ विलिस के बारे में, क्यों हम पढ़ते हैं इस पूरे के पूरे कनेक्शन के बारे में, हम क्यों पढ़ते हैं इस सेरिब्रम के पूरे पूरे हिस्से के बारे में, हम क्यों पढ़ते हैं यहां पर कट सेक्शन, हम क्यों पढ़ते हैं NEUROANATOMY में यहां का कट सेक्शन, हम क्यों पढ़ते हैं मिड ब्रेन के लेवल पर कट सेक्शन। इन सारी चीजों को एक साथ मेडिसिन की इस पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे। तो जो हम यहां पर देखते हैं ना कि हम मेडुलरी रीजन में हम कट करते हैं, फिर उसके बाद हम पॉन्टो मेडुलरी रीजन में, फिर उसके बाद यहां पर जो मिड ब्रेन के निचले हिस्से में जो हम कट सेक्शन देखने की कोशिश करते हैं, या फिर हम पॉन्स के लेवल पर या मेडुला के लेवल पर जो हम कट सेक्शन देखते हैं, वो एक्चुअल में हम जानने की कोशिश करते हैं ट्रैक्स का लोकेशन, ताकि हम स्ट्रोक के रीजन में कौन कौन से हिस्से प्रभावित हो रहे हैं उन सारी चीजों के बारे में बात कर सकें। खैर, मैंने आपको बताया वो एरिया कौन सा लोकलाइज हो रहा है, कहां पर वो है जहां पर स्ट्रोक डेवलप हुआ है, उन सारी चीजों के बारे में जब हम पता कर लेते हैं तब हम और बेहतर तरीके से इंश्योर हो पाते हैं आगे कितनी उम्मीद है पेशेंट की कंडीशन ठीक होने की। तो यहां पर देखिए वो कौन सा एरिया है, कौन सा वेसल है। अगर प्रॉक्सिमल आर्टरी इन्वॉल्व हो गई है तो ऐसे मामलों में हमें एंडोवैस्कुलर प्रोसीजर कराने की जरूरत पड़ती है। ऐसे मामलों में स्टेंट डाल करके फिर उसे निकाल दी जाती है। सेकेंड जनरेशन कुछ स्टेंट हैं उनका इस्तेमाल करते हैं, जो रिट्रीवर स्टेंट होते हैं उनका हम इस्तेमाल करते हैं। इसमें हमें पता होना चाहिए कि हमें इंडोवैस्कुलर जो प्रोसीजर करने की ज़रूरत तब पड़ती है, जैसे मान लीजिए कि हमारा ये इंटरनल कैरोटिड आर्टरी के शुरुआती शुरुआती जब उसकी ब्रांचिंग निकल रही थी वहीं पर थ्रोम्बस कोई बन गया है या एम्बोलाई वहाँ पर है, तो ऐसे मामले में स्टेंट डाल करके हम दोबारा उसको खींच देते हैं ताकि उस जगह को खोला जा सके। ऐसी वर्टिब्रल आर्टरी जब यहाँ पर आकर के बेसिलर आर्टरी बन रही थी उसी के शुरुआती हिस्से में जो ब्रांचिंग थी वहीं पर अगर ये डेवलप हो रहा है तो ऐसे मामलों में बहुत बड़ा एरिया आगे इन्वॉल्व हो सकता है, उसको बचाना है तो हम इस तरीके के एंडोस्कोपिक एंडोवैस्कुलर प्रोसीजर कराते हैं, जिसमें स्टेंट रिवर्स प्रोसीजर जो रिट्रीवर स्टेंट के माध्यम से हम यहाँ पर करते हैं। अब सवाल यह है कि जो भी थ्रोम थ्रोम्बोलिसिस की घटना थी वो हमने 4.5 आवर्स का एक ड्यूरेशन वहां पर पेशेंट के सामने रखे हुए हैं, गोल्डन पीरियड यही हम मानते हैं। यहां तक अगर पेशेंट आ जाता है तो फिर हम टिश्यू प्लाज्मिनोजन एक्टिवेटर के द्वारा क्लॉट को डिसॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्या होगा अगर पेशेंट 4.5 आवर्स से आगे के समय में पहुंचता है? तो ऐसे मामलों में हमारे पास हायर सेंटर पर दो ऑप्शन दो ऑप्शन होते हैं, दोनों को ही हमें इस्तेमाल करना होता है, थ्रोम्बोलिटिक थेरेपी और इंडोवैस्कुलर प्रोसीजर, दोनों का हम इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पर एंडोवैस्कुलर प्रोसीजर का कितना बेनिफिट हो सकता है, क्योंकि समय 4.5 आवर्स से ज्यादा हो चुका है और 24 आवर के भीतर भीतर ये किया जा सकता है, कितना बेनिफिट होगा इसके लिए कई सारे स्कोरिंग सिस्टम है जिसके द्वारा हम ईमानदारी से इस चीज़ को इंश्योर कर सकते हैं कि पेशेंट के बेनिफिट में कितना ये हो सकता है इंडोवैस्कुलर प्रोसीजर। हालांकि अगर पेशेंट 24 आवर के बाद आता है तो फिर हमारे पास चांसेस बहुत ना के बराबर होते हैं। अगर कल्पना करें कि हमने विद इन 24 आवर ये सारे काम कर लिए, हालांकि कोशिश यही करनी चाहिए कि 4.5 आवर्स के भीतर भीतर हम थ्रोम्बस को डिसॉल्व करा दें या जो इम्बोलाई है उसको हम डिसॉल्व करा दें, तो हमारे पास बेहतर चांस होते हैं। अगर 24 आवर के बाद पेशेंट आता है तो फिर हमारे पास चांसेस बहुत कम होते हैं। 24 आवर के भीतर भीतर अगर पेशेंट पहुंच जाता है तो हमारे पास मैक्सिमम ऑप्शन यही होते हैं। और उस समय हम कुछ ओरल मेडिसिन भी शुरू कर चुके होते हैं जिसमें हमें एस्प्रिन और क्लेप्डोग्रेल देना होता है। एस्प्रिन और क्लेप्डोग्रेल अगर हमने थ्रोम्बोलिसिस करा दिया तो 24 डेज तक इसका कॉम्बिनेशन देना होता है, उसके बाद अगले एक साल मिनिमम हम एस्प्रिन लगातार कंटिन्यू रखते हैं। ये हमारी एक बेसिक समझ होती है। अगर थ्रोम्बोलिसिस का क्या क्या इंडिकेशन हो सकता है तो उसके मामलों को हमें समझना चाहिए, क्योंकि इस पर बेस्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं। क्या है थ्रोम्बोलिसिस और कब कराना है? हमने ये कहा ना, थ्रोम्बोलिसिस कराना बेहद जरूरी है। क्या क्या इंडिकेशन हो सकता है? तो नॉन कॉन्ट्रास्ट सीटी स्कैन पर उसकी प्रेजेंस है, पेशेंट की कंडीशन ठीक ठाक है, उसके बाद अगर हमें ये पता चल चुका है, क्लिनिकली डायग्नोस हो चुका है, स्ट्रोक है, इसके अलावा पेशेंट 4.5 आवर्स से पहले पहले पहुंच चुका है, सीटी स्कैन पर हमें पता चल चुका है कि हेमरेजेस नहीं है, कोई इडिमा नहीं है, और यहाँ पर अगर इडिमा भी है तो मिडिल सेरेब्रल आर्टरी की टेरिटरी का वन बाई थर्ड से ज़्यादा वहाँ पर कोई एडिमा इन्वॉल्व नहीं हुआ है और पेशेंट की एज 18 ईयर से ज़्यादा है, तो ऐसे मामलों में हम पेशेंट के थ्रोम्बोलिसिस करा सकते हैं। ये कंडीशंस हमें याद रहना चाहिए क्योंकि इस पर बेस्ड क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं। यहाँ पर इंडिकेशन फॉर थ्रोम्बोलिसिस कई बार पूछा गया है, तो इसमें क्लिनिकली हमें स्ट्रोक के डायग्नोसिस हो, बी फास्ट में ये सारी चीज़ें हैं और एज ए डॉक्टर भी हमने एग्जामिनेशन से देख लिया कि पेशेंट की हालत खराब है। इसके अलावा पेशेंट की एज 18 साल से ज़्यादा है, पेशेंट को नॉन कॉन्ट्रास्ट सीटी स्कैन पर हमने देख लिया एडिमा कम है और वहां पर थ्रोम्बोसिस का मीन्स हेमरेजिक कोई कॉज नहीं है, थ्रोम्बस या एम्बोलाई का ही कोई कारण हो सकता है। ऐसे मामलों में हम देख सकते हैं पेशेंट सही समय पर आए हुए हैं तभी हम हमें इसका इंडिकेशन मिलता है और पेशेंट को रिस्पॉन्स भी तभी अच्छा मिल सकता है। इसके अलावा अगले लेवल पर हम देखते हैं कि कब हमें थ्रोम्बोलिसिस नहीं करना है। अगर पेशेंट की बीपी बहुत हाई हो, इसके बावजूद कि हमने एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स दे दिया है, ब्लीडिंग डायथेसिस जैसे मामले जो हेमरेजेस के दौरान देखने को मिलते हैं, या फिर पेशेंट को रिसेंट कोई हेड की इंजरी हुई है या इंट्रा सेरेब्रल कोई हेमरेजेस हुए हैं, या फिर पेशेंट का पिछले चौदह दिनों के भीतर टू वीक्स के भीतर कोई मेजर सर्जरी हुई है, या फिर पेशेंट के पिछले थ्री वीक्स के भीतर कोई जीआई ब्लीड हुई है, या फिर पेशेंट में रिसेंटली कोई एमआई जैसे मामले देखे गए, तो ऐसे मामलों में हमें थ्रोम्बोलिसिस नहीं कराना है। पेशेंट की कंडीशन और बिगड़ सकती है। अगर हमने यहां पर क्लॉट डिसॉल्व करने की कोशिश की, उसका इफेक्ट दूसरे सर्जिकल पॉइंट पर हो सकता है और ब्लीडिंग यहां पर नहीं हुआ तो किसी दूसरे रीजन से ब्लीडिंग हो सकता है, क्योंकि थ्रोम्बोलिसिस के बाद आप समझ सकते हैं ना, थ्रोम्बस जो है, थ्रोम्बस को अगर हमने डिसॉल्व किया तो पता चला कि यहाँ तो बेनिफिटरी इफेक्ट्स हैं, जहाँ हमें चाहिए था थ्रोम्बस डेवलप कराना, हमें चाहिए ही चाहिए था। अगर मान लीजिए पेशेंट में कोई सर्जरी हुई है तो वहाँ तो हमें चाहिए होता ना ब्लीडिंग को रोकने के लिए, जीआई ब्लीड को रोकने के लिए नेचुरली चाहिए एमआई के मामलों में। अगर ऐसी कुछ है या हेड इंजरी हुई है जहां पर नेचुरल हम चाहते हैं थ्रोम्बस डेवलप हो, अगर वो भी डिसॉल्व हो जाएगा तो पता चला कि वहां गलती से अगर डिसॉल्व हो गया तो पता चला वहां ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए सर्जरी अगर हुई है, हेड इंजरी है, तो ऐसे मामलों में हमें थ्रोम्बस मीन्स थ्रोम्बोलिसिस नहीं कराना है। ड्यूरेशन हमें याद रहे क्योंकि इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है। Major surgery means in general कोई सर्जरी है तो 14 डेज, जीआई ब्लीड है थ्री ट्वेंटी वन डेज यानी three weeks, two weeks, three weeks का याद रहे। रिसेंट एमआई, इसके लिए कोई स्पेसिफिक कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं बताया गया, रिसेंट एमआई की बात कही गई है। तो इस तरीके से कब हमें थ्रोम्बस को नहीं, क्लॉट को नहीं डिसॉल्व कराना है, उन सारी चीजों के बारे में बात करना है। मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पर इशियोलॉजी की लेवल पर अब हमें इंश्योर होना होता है। जैसे मैंने आपको बताया थ्रोम्बस अगर एक बार हमें पता चल गया है थ्रोम्बस है या एम्बोलाई है तो हमने इसको डिसॉल्व कर दिया, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमने जब पेशेंट का थ्रोम्बोलिसिस करा दिया तो फर्दर हम और ज्यादा डिटेल में वहां पर जानने की कोशिश करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि वो थ्रोम्बस जो डेवलप हुआ है वो किसी और ओरिजिन पर डेवलप होकर एम्बोलाई के रूप में वहां पर पहुंच गया। तो अगर हम देखने की कोशिश करें, मान लीजिए इसी इमेज को लेकर के चलें और इसको एक्सपेंड करें, तो मान लीजिए हमारा ये कार्डियक ओरिजिन का इस तरीके से हम देख रहे हैं, यहाँ से कोई थ्रोम्बस बना प्राइमरी लोकेशन जो थ्रोम्बस का था वो ये था, यहाँ पर कोई थ्रोम्बस बना या एट्रियल फिब्रिलेशन के दौरान कोई थ्रोम्बस बना, वो घूमते टहलते वो जाते हुए यहाँ के ब्लड वेसल्स को जाकर के ब्लॉक कर दिया। तो इस तरीके के इम्बोलाई के ओरिजिन को हमें पहचानना होगा। इसके लिए क्या-क्या तरीके हो सकते हैं, तो हम यहाँ पर ईसीजी करा करके पेशेंट के प्राइमरी लोकेशन पर ईसीजी के द्वारा हम यहाँ पर देख सकते हैं पेशेंट का कोई प्राइमरी कॉज कार्डियक तो नहीं है। इसी तरीके से अगर हमें ईसीजी पर कुछ डाउट हो रहा है तो अगले लेवल पर हम इकोकार्डियोग्राफी कर सकते हैं, ट्रांसथोरेसिक ट्रांसओसोफेजियल इकोकार्डियोग्राफी करा सकते हैं, या फिर हम और भी डॉपलर स्कैनिंग करके हम कैरोटिड ओरिजिन पर देख सकते हैं कि यहाँ से कोई क्लॉट तो जा करके वहाँ एम्बोलाई के रूप में वहाँ पर जाकर के ब्लॉकेज तो नहीं कर दिया है। इस तरीके की चीज़ों को हमें देखना होता है। तो थ्रोम्बस के लेवल पर अगर हो रहा है तो एक तो होता है थ्रोम्बस किसी और ओरिजिन का है जो यहाँ, यहाँ का थ्रोम्बस जा करके अगले लेवल तक पहुंच रहा है। एक मामला यह भी हो सकता है कि थ्रोम्बस लोकल यहीं पर डेवलप ही हुआ, मान लीजिए थ्रोम्बस लोकल इसी लोकेशन पर डेवलप हो रहा है, तो हमें उसको भी देखने की जरूरत होती है। कई बार यहां पर मैंने आपको बताया ना एथेरोस्क्लेरोसिस की वजह से थ्रोम्बस डेवलप हो सकता है। तो सारी चीजें अब हमें वर्कआउट करना है, किस लोकेशन पर है, कहां पर है, कैसे थ्रोम्बस डेवलप हुआ, उन सारी चीजों को। तो थ्रोम्बस अगर डेवलप हुआ है तो वो एट पर्टिकुलर साइट पर होता है और आमतौर पर ये नाइट टाइम में इस तरीके के थ्रोम्बस डेवलप होते हैं और ये स्टेप वाइज डेफिसिट पैदा करते हैं। मैंने आपको बताया ना, धीरे धीरे करके थ्रोम्बस आगे बढ़ता जाएगा, पेशेंट की कंडीशन बिगड़ती जाएगी, जिसको हम TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK के रूप में देखे थे। 40% जो Ischemic stroke होते हैं वो इसी की वजह से होते हैं। इसमें हेमेटोलॉजिकल, अब यहाँ पर क्या होता है कि 40% इस चीज को याद रखिएगा, Ischemic stroke की वजह जो है यही थ्रोम्बस का formation at a local site. और इसमें थ्रोम्बस क्यों डेवलप हुआ, कई बार ऐसा होता है कि हमारे बॉडी में हाइपर कोआगुलेबल स्टेट होता है, जैसे हमारे आरबीसी के नंबर बढ़े हुए, प्लेटलेट्स के नंबर बढ़े हुए, ब्लड स्लोली तो चल ही रहा, सिकल सेल एनीमिया जैसे डिजीजेस हो जो हमारे ब्लड को ज्यादा हाइपर कोआगुलेबल स्टेट में बनाए हुए हों, तो आमतौर पर हमारे जो एथेरोस्क्लेरोसिस डेवलप हो रहा था ब्रेन में, वहीं पर जाकर के अचानक से थ्रोम्बस ग्रो करना शुरू कर दे। तो इसका मतलब ये होता है हेमेटोलॉजिकल ओरिजिन में थ्रोम्बोसाइटोसिस, आप समझ सकते हैं प्लेटलेट्स बढ़ा हुआ है या आरबीसी बढ़ा हुआ है या सिकल सेल डिजीजेस या फिर हाइपर कोआगुलेबल कोई भी स्टेट्स, जैसे इस समय कोरोना के बहुत सारे पेशेंट्स में स्ट्रोक के मामले देखे गए हैं, तो उसका कारण क्या रहा है, वहां पर हाइपर कोआगुलेबिलिटी के स्टेट्स की होने की वजह से होता है। कई बार मैंने आपको बताया ना एम्बोलिक स्ट्रोक, जिसमें थ्रोम्बस कहीं और बनता है वो एम्बोलाई के रूप में पहुंच जाता है। तो ऐसे मामले डे टाइम में आमतौर पर जनरली देखने को मिलते हैं। अब्रप्ट ऑनसेट होता है, इसमें कोई वार्निंग लाइक टीआईए जैसा यहां पर नहीं होता है। मैक्सिमम जो भी क्लिनिकल प्रेजेंटेशन होता है उस समय हमें देखने को मिल सकता है, जो ही क्लॉट यहां बना, मान लीजिए कार्डियक ओरिजिन पर क्लॉट बना और वो घूमता टहलता ब्रेन तक पहुंच गया, तो जाहिर सी बात है तुरंत उसने ब्लॉक किया, तुरंत सिम्टम्स आने शुरू हो गए। मैक्सिमम जो हमें क्लिनिकल प्रेजेंटेशन मिलता है ऑन स्पॉट मिलता है, इसमें स्टेप वाइज प्रोग्रेशन नहीं होता। TRANSIENT ISCHEMIC ATTACK या थ्रोम्बस अगर ब्रेन में ही डेवलप हो रहा है तो उसमें हमें थोड़ा समय लगता है डेवलप होने में, लेकिन यहां पर क्या हुआ, यहां पर डेवलप हुआ, यहां से यहां पहुंच गया, तो कार्डियक प्रॉब्लम अपनी जगह पर, लेकिन ब्रेन अचानक से वहां पर प्रभावित हो जाता है। तो ऐसे मामलों में मैक्सिमम एट ऑनसेट देखने को मिलता है। और ये जो एम्बोलाई होते हैं, मैंने आपको पहले भी बता रखा है, ये मल्टीफोकल होते हैं और मल्टीफोकल हमारे ब्रेन के कई सारे फोकस पर जा करके एम्बोलाई क्लॉट वहाँ जाकर ये जम सकता है। वहाँ आप समझ सकते हैं ना कि ऐसे मामलों में ब्रेन के किसी भी हिस्से से जाकर के मल्टीपल लोकेशन पर हमें बॉडी के मीन्स ब्रेन के बहुत सारे पार्ट्स को वो इन्वॉल्व कर सकता है अगर वो कार्डियक ओरिजिन का है। और कार्डियक ओरिजिन पे अगर मान लीजिए वहाँ पर कोई थ्रोम्बस या क्लॉट अगर डेवलप हुआ है तो म्यूरल थ्रोम्बोसिस उसका प्राइमरी ओरिजिन हो सकता है। रूमेटिक हार्ट डिजीज या एरिथमिया की वजह से, एरिथमिया की वजह से होता क्या है, ब्लड जो है इस तरीके से आप समझे, एरिथमिया में होता क्या है, इस तरीके से कार्डियक मसल्स जो होते हैं बहुत अच्छे से कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाती हैं, जितना कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए उतना कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर पाती हैं। वो एरिथमिया के कंडीशन में वो स्लगिश फ्लो होता है, यहाँ ब्लड इकट्ठा रहता है, ऐसे ऐसे इकट्ठा रहेगा, तो इसके कारण क्या हो, ब्लड जब रुका रहता है तो वहां पर अचानक से क्लॉट डेवलप होना शुरू हो जाता है और वो क्लॉट अपने प्राइमरी लोकेशन को छोड़ करके एम्बोलाई के फॉर्म में दूसरे जगह पर जाकर के ब्लॉकेज ब्रेन के लेवल पर कर सकते हैं। इसी तरीके से मिट्रल वॉल्व का प्रोलैप्स, इसकी कंडीशन के बारे में जब हमने स्टडी किया था कार्डियोलॉजी में तो वहां पर यह डिस्कस हुआ था मिट्रल वॉल्व की प्रोलैप्स के कंडीशंस में इस तरीके की घटनाएं देखने को मिलती है। इसी तरीके से प्रोस्थेटिक हार्ट वॉल्व के मामलों में भी हमें कार्डियक ओरिजिन के ये बने हुए जो थ्रोम्बस होते हैं या क्लॉट जो होते हैं वो जाकर के ब्रेन को इन्वॉल्व कर सकते हैं। इसमें हम कुछ और भी कारणों के बारे में बात कर सकते हैं, जैसे थ्रोम्बस या एम्बोलाई के जो स्ट्रोक डेवलप होते हैं, इसके जो बेसिक इसका जो रीजन जो होता है, जैसे क्लॉट चाहे यहां डेवलप हो चाहे ब्रेन में डेवलप हो, इसके बहुत सारे कारणों में जो बेसिक जो, जो शुरुआती जो कारण होता है वो एथेरोस्क्लेरोसिस का होता है। आप जानते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस के मामलों में ऐसी घटनाएं होती हैं जिसमें बाद में चल करके थ्रोम्बोसिस का रिस्क होता है। तो ये सारी चीजें हम देख सकते हैं। कई बार ऑटो इम्यून डिजीजेस की वजह से ब्लड वेसल्स नैरो हो जाती हैं। एसएलई और वेस्कुलाइटिस के मामले भी इसके एक बड़े कारणों में से देखे गए। मैंने आपको बताया ना 64% ऐसे मामले होते हैं जिनमें हम बहुत स्पेसिफिक कोई कारण नहीं बता पाते, तो वहां पर कई सारी चीजें वहां पर उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकती हैं। जो मेंशन किया है हैरिसन ने उसमें 64% बहुत सारे कारणों में से ये भी कारण होते हैं। सिफिलिस या एड्स के मामले भी इस तरीके के हो सकते हैं जो किसी खास रीजन को इन्वॉल्व कर दें। इसी तरीके से ड्रग अब्यूज करने पर, कोकाइन, एम्फेटामिन या हेरोइन का इस्तेमाल करने पर ब्लड वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं। ब्लड वेसल्स जब कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती हैं तो ब्लड का सर्कुलेशन स्लो हो जाता है। जब हम इस तरीके की बातें पढ़ते हैं, जब हम ड्रग अब्यूज हम पढ़ेंगे फॉरेंसिक मेडिसिन में, तो वहां पर हम देखते हैं कि ऐसे मामलों में स्ट्रोक डेवलप होने का रिस्क बहुत ज्यादा होता है। तो वहां पर जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं उसमें क्लिनिकल हिस्ट्री में कुछ कोकाइन का अब्यूज और उसके बाद स्ट्रोक की प्रेजेंटेशन के साथ क्लिनिकल सिनेरियो हमारे सामने रखा जा सकता है। इसी तरीके से लैकुनर इन्फार्क्ट जो क्रॉनिक हाइपरटेंशन की वजह से डेवलप होता है वो भी एक कारण यहाँ पर हो सकता है। अब Hemorrhagic stroke की बात करें तो हेमरेज क्यों हो सकता है, हेमरेजेस कहाँ कहाँ हो सकते हैं, हेमरेजेस के बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। 15% ऑफ टोटल स्ट्रोक जो होते हैं हेमरेजेस की वजह से होते हैं। इसकी इशियोलॉजी क्या होती है, इशियोलॉजी पर हम बात करेंगे, डिटेल में बात करेंगे। अभी सिर्फ इसके क्लासिफिकेशन के बारे में हमें पता होना चाहिए। इसके तीन तरीके से होते हैं, एक एपिड्यूरल या सबड्यूरल हेमेटोमा की वजह से, सब एरेक्नॉइड हेमरेजेस जो होते हैं एन्यूरिज्म या एवी मैलफॉर्मेशन की वजह से, या इंट्रासेरेब्रल जो हेमरेजेस होते हैं वो हाइपरटेंशन या एमिलॉयड एंजियोपैथी की वजह से होते हैं। क्या होता है इसका डिटेल आगे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। अगर मान लीजिए हेमरेजिक का कॉजेज होते हैं तो वो एनसीसीटी पर हमें पता चल ही जाता है। हेमरेजेस का लोकेशन अगर हमें जानना है तो एमआर पर हमें पता चल ही जाएगा हेमरेज हुआ क्या है। ऐसे जगहों पर भी हमें देखना होता है पेशेंट का कितना एडिमा का इफेक्ट है, उसकी पैरामीटर्स कितने हैं, उन सारी चीज़ों को जब हम चेक करते हैं तो यहाँ पर ब्लड का investigation, CBC, ESR, VDRL, syphilis जैसे मामले को मैंने आपको बताया ना, यहाँ पर सीरम ग्लूकोज को भी, कोलेस्ट्रॉल को, लिपिड प्रोफाइल को, इन सारी चीज़ों को चेक करने की जरूरत होती है। इसके अलावा ईसीजी पर हम थोड़ा सा और बेहतर तरीके से, जैसे हमने इस्चेमिक वाले मामलों में हमें पहले तो पता नहीं रहता ना, हेमरेजिक में भी वो सारे टेस्ट कराने हैं, ईसीजी को कराना है, इकोकार्डियोग्राफी को कराना है, लंबर पंक्चर भी हमें कराना पड़ सकता है अगर हमें लगता है हेमरेजेस है और हेमरेजेस का लोकेशन अगर सब एरेक्नॉइड हेमरेजेस होते हैं तो वहां पर रूल आउट करने के लिए लंबर पंक्चर कराने की जरूरत पड़ती है। तो ओवरऑल अब तक के डिस्कशन में हमने ये देखा 85% मामलों में इस्चेमिक ओरिजिन की वजह से, इस्चेमिक कॉजेज की वजह से स्ट्रोक डेवलप होता है, 15% मामलों में हेमरेजेस की वजह से डेवलप होता है। जो हमने देखा यहाँ पर थ्रोम्बस का डेवलप होने की बातें, तो उसमें करीब 40% मामले, हालांकि पहले मैंने 60 बोल दिया था उसको सही कर लीजिएगा, 40% मामले जो होते हैं थ्रोम्बोटिक रीजन की वजह से स्ट्रोक के होते हैं और जो 60% मामले होते हैं उसका प्राइमरी ओरिजिन थ्रोम्बस या क्लॉट के फॉर्मेशन का कहीं और होता है, वो घूमते टालते ब्रेन तक पहुंच करके वहां पर होता है। तो embolic causes of stroke formation भी हमने देखा, हमने ये देखा कौन सा प्रेजेंटेशन कैसे होगा। अगले लेवल पर जब हम बात करेंगे तो इसमें हम समझने की कोशिश करेंगे डिफरेंट ब्लड वेसल्स को, हम डिफरेंट पार्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे, डिफरेंट ट्रैक्स को समझने की कोशिश करेंगे, उस एरिया को लोकलाइज करने की क्लिनिकल प्रेजेंटेशन के आधार पर हम कोशिश करेंगे जहां पर स्ट्रोक डेवलप हुआ है और उसकी कितनी प्रोग्नोसिस होगी, उन सारी चीजों पर आपके साथ अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे।